Hello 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 everyone, क्या हाल चाल है सबके? आवाज सही से आ रही है कि नहीं, एक बार फटाफट बता दो and then we can get started with the class. Guys, आज हम करने वाले हैं force on a current carrying conductor या फिर a moving charge, force on a moving charge in a magnetic field. जैसा कि आप लोगों को पता है हम चैप्टर कर रहे हैं। यस, आवाज आ रही है सबको? एक बार क्विकली बता दो दोस्तों, आवाज आ रही है या नहीं, and then we will get started. First of all, कितने बच्चे आज मना रहे हैं Dussehra? Happy Dussehra to everyone guys, happy Dussehra, right. सोच रहे थे कि क्लास कैंसिल करेंगे क्या करें, बट सोचा कि चलो कोई ना, दिन में तो आप सब हो गए अवेलेबल, राइट, तो क्लास एक बार लगा ली जाए, राइट। क्या हाल चाल है सबके? Everybody is doing super good. क्या हाल चाल है? सब बढ़िया, मजे में? कैसे चल रही है NEET की तैयारी? और जैसा कि आपको पीछे दिख रहा है, एक बहुत खतरू सा टॉपिक है आज, राइट, कि अगर एक Moving Charge है उस पर कुछ फोर्स होगा अगर वो एक Magnetic Field के अंदर है। वो सारी चीजें आज हमें पढ़ने वाले हैं, राइट। आवाज आवाज आ रही है? चलिए, तो क्या हाल चाल है दोस्तों, मेरा नाम है चंदन गनोत्रा और आज हम कर रहे हैं lesson number 3 of our chapter moving charges and magnetism. और आज हम क्या करने वाले हैं, force on a moving charge in a magnetic field. अगर एक Moving Charge को Magnetic Field में रख दिया जाए तो उस पर कुछ फोर्स लगेगा, उस पर कुछ फोर्स लगेगा। अब वो फोर्स कितना है, कैसे निकालते हैं, किस पर डिपेंड करता है, उसकी पूरी कथा आज हम करने वाले हैं, ठीक है। जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा दोस्त, this is a part of a series called NEET crack NEET in 140 days. 140 दिन में हमें NEET Physics करनी है समाप्त। आज है डे नंबर 42, राइट। और इनकी पुरानी सारी वीडियोस आपको यहां से मिल जाने वाली हैं। ये सारी की सारी playlist आपको यहां पर मिल जानी है। चैनल पर आप जाइएगा, राइट, चैनल पर आप सर्च कर लीजिएगा Chandan sir complete NEET Physics in 140 days, आपको पूरी डे वाइज ये playlist मिल जाएगी, right. I would encourage everyone to at least check out this playlist, right. एक चैप्टर एटलीस्ट इस playlist से लगा के देखो, आपको समझ आ जाएगा। डिटेल्ड मैनर में पीवाईक्यूज क्वेश्चंस के साथ हम यहाँ पर सिलेबस कंप्लीट करवा रहे हैं, राइट। तो चलिए दोस्तों, तो शुरुआत करें, शुरुआत करें। बहुत इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है, बहुत इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है, मजा आएगा, राइट। NEET पर जो पीवाईक्यूज पूछे गए हैं इस टॉपिक से रिलेटेड वो भी हम समझेंगे। क्विक रिमाइंडर, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्त तो कर लीजिए, ठीक है। चलिए करें स्टार्ट। एक हाँ, एक छोटा सा रिक्वेस्ट ये है कि कृपया पानी की बोतल और पेन वगैरह लेकर बैठिए, Physics को सुनने में मजा आता है, बट जब तक आप करोगे नहीं, अपने हाथों से क्वेश्चंस नहीं लगाओगे दोस्त, वो कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। खासकर जितने भी NEET एस्पिरेंट्स हैं, I would encourage you, please खुद से कोशिश करना स्टार्ट करो, राइट। खाली सुनने से बात नहीं बनेगी, आपको अपने पेन से लिखना पड़ेगा नोटबुक पे। सवाल एक बार नहीं हो चलेगा, दो बार नहीं हो चलेगा, तीसरी बार समझ आ जाएगा, राइट। गुड आफ्टरनून जी, गुड आफ्टरनून। एक अच्छी सी कोट के साथ स्टार्ट करते हैं। थॉमस एडिसन जी की कोट है, our greatest weakness lies in giving up. The most certain way to succeed is always try just one more time. तो दोस्तों इसी नोट पर सेशन की शुरुआत करते हैं। हमारी जो सबसे बड़ी वीकनेस यही होगी कि हम गिव अप कर दें, ठीक है। तो जितने भी बच्चे आज से भी NEET की अच्छे से मन से तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं दोस्त, बस जो हो गया सो हो गया। आज से ही अगर आपने गिव अप करने का एटीट्यूड हटा दिया कि बॉस अब तो मैंने, अ, ठान लिया है कि मेरे को NEET में अच्छे नंबर लाने हैं, अच्छी रैंक लानी है, तो आ जाएगी, राइट। गिव अप नहीं करना है। चलिए दोस्तों, तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ा है इस चैप्टर में। Magnetic Field पढ़ी है, Biot Savart's law, application of Biot Savart's law. Last class में एम्पेरिकल सर्किट लॉ पढ़ा था, ठीक है। एम्पेरियर लास्ट क्लास में हमने एम्पियर सर्किटल लॉ पढ़ा था, राइट, जिसमें हमने पूरे उसके केसेस पढ़े थे, उसके कुछ कुछ क्वेश्चंस किए थे, applications of Ampere circuit law भी किया था। आज हम करने वाले हैं force on moving charge in uniform magnetic field, right. और आज हमें ये सारी चीजें करनी है, motion of a charge particle in a combined electrical, Lorentz force को आज देखेंगे कितना हो सकता है, अ, साइक्लोट्रॉन, बट जो भी इसका बेसिक है एक बार समझते हैं, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे, जंप नहीं करना टॉपिक्स में, ठीक है दोस्त, टॉपिक्स को जंप नहीं करेंगे। Just give me one minute, sorry, या गुड टू गो। करें दोस्तों स्टार्ट, करें शुरुआत। चलिए अब एक बात बताओ यार, हमने चैप्टर की शुरुआत करी कि ऑर्स्टेड ने 1820 में एक एक्सपेरिमेंट किया जिससे ये पता लगा कि भैया इलेक्ट्रिसिटी और magnetism आपस में लिंक्ड है, राइट। ये हमने बात करी। फिर हमने ढेरों सारे फॉर्मूलेस किए। एक बार फॉर्मूलेस का, अ, पूरा फॉर्मूला ट्री बना दिया जाए, राइट। अभी तक हमने इस चैप्टर में जितने भी फॉर्मूलेस किए हैं एक बार रिवाइज करा दिए जाए, ठीक है। सर प्रैक्टिस क्वेश्चंस कब कराओगे, मॉक पेपर? देखो दोस्त, एक बार ये सीरीज अभी पैरेलली चल रही है, इसके साथ साथ मैंने एक सीरीज ये भी निकाली थी 1000 PYQs, उसकी फ्रीक्वेंसी नेक्स्ट वीक से थोड़ी ज्यादा हो जाने वाली है, right. And as we'll approach by the end of this month, next month से आपके मॉक टेस्ट वगैरह भी स्टार्ट हो जाएंगे, राइट। तो वो सारी चीजें होंगी, सारी चीजें होंगी, टेंशन नॉट, ठीक है। एक बार फॉर्मूला शीट बना लेते हैं अभी तक जितना भी किया, क्योंकि बहुत सारी चीजें कर चुके हैं। सबसे पहले हमने बायट सर्वेट्स लॉ का वेक्टर फॉर्म पढ़ा, वो क्या था, mu naught by four pi I D L, right, mu naught by four pi I D L cross R.
divided by R cube. ये क्या था आपका? वेक्टर फॉर्म था, राइट। इसी में ही इसका मैग्नीट्यूड कैसे निकालते थे? Mu naught by four pi I D L sine theta by R square. बोलो हाँ या ना? सारे फॉर्मुलेज एक बार लिख देता हूं, अभी तक हमने जितने भी पढ़े थे, राइट। फिर हमने पढ़ा था एक फाइनाइट वायर के लिए, फाइनाइट वायर के लिए, फाइनाइट वायर में क्या था? B is equal to mu naught by four pi I by A into sine theta one plus sine theta two. याद आ रहा है सबको? फिर एक केस था इनफाइनाइट वायर का, इनफाइनाइट वायर का, इनफाइनाइट वायर में दोस्त क्या था? B is equal to mu naught upon four pi two I by A, right. साथ साथ आप भी अपनी नोटबुक में लिखते रहो दोस्तों, ये जितने भी आपके वो हैं ना, हैप्पी दशहरा जी, हैप्पी दशहरा, ये जितने भी आपके वो हैं फॉर्मुलेज हैं, मैं हर क्लास में इसलिए रिवाइज करा देता हूं क्योंकि ये chapter is a little big on formulas, तो आपको पता होना चाहिए। फिर क्या था? Semi infinite wire, semi infinite wire, semi infinite wire में क्या था? Mu naught by four pi I by A, इसका हाफ हो जाता था, ठीक है। सेमी इनफाइनाइट वायर में इसका हाफ हो जाता था। फिर हमने पढ़ा था सर्कल के लिए, याद है आप लोगों को सर्कल का बी क्या था? सर्कल का बी होता था mu naught by two I by A, बहुत simple, mu naught by two I by A, ये एक पूरे सर्कल के सेंटर में होता था, हाँ या ना? Mu naught by two I by A, clear है, right? Mu naught by two I by A. फिर हमने पढ़ा था कि भैया अगर कोई आर्क हो, राइट, कोई आर्क हो, ठीक है, तो वो क्या हो जाता था? Mu naught by two I by A, I by A into theta by two pi. ये आता कहां से था कि भैया एक पूरा सर्कल, मतलब टू पाई मतलब पूरा सर्कल, ठीक है, मतलब टू पाई मतलब पूरा सर्कल, राइट। अगर मैं बोलूं कि वन मतलब one by two pi circle, theta मतलब theta by two pi circle, तो कहने का मतलब ये है कि अगर आपको एक सेमी सर्कल के लिए निकालना है तो आप क्या कर दोगे, इसका हाफ कर दोगे, राइट। अगर आपको एक क्वाड्रेंट के लिए निकालना है तो इसका चौथाई हिस्सा कर दोगे, क्लियर है कि नहीं, राइट। तो यहां से आप जितने भी निकाल सकते हो, जितने भी फॉर्मूलाज निकाल सकते हो अगर आपको एक पता लग गया, राइट। फिर क्या था, B at an axial point, B at an axis point, याद है आप लोगों को एक्सिस पॉइंट पर बी कितना होता था? एक्सिस पॉइंट पर क्या होता था, बताओ बताओ बताओ, इसका क्या होता था? Mu naught by two I A square divided by A square plus R square raise to the power three by two, यही होता था, mu naught by two I A square divided by A square plus R square three by two, clear है? ये भी फॉर्मुलेस पढ़े थे। फिर हमने क्या पढ़ा था, फिर हमने ये पढ़ा था कि अ, अगर मान लो एक होलो सिलेंड्रिकल वायर है, राइट, एक लॉन्ग होलो सिलेंड्रिकल वायर है, उसमें इनसाइड आउटसाइड सारे केसेस पड़े थे, राइट। अगर होलो होता, अगर होलो होता तो बी आउटसाइड क्या था? बी आउटसाइड यही होता है formula, mu naught by four pi two I by R, right, अगर आर डिस्टेंस दूर है। बी ऑन द सरफेस क्या होता है? सरफेस पर mu naught by four pi two I by capital R, right, two I cylinder का अगर मतलब रेडियस आर है, राइट। बाहर वाले में मैंने आपको क्या सिखाया था? बाहर वाले में आपको ये समझना है कि भैया ये जो सिलेंड्रिकल वायर है that is nothing but a very thin wire, right, ये थिन वायर की तरह हो जाती थी, ठीक है। फिर एक और क्या था, इनसाइड वाला केस था, बी इनसाइड वाला केस था, इनसाइड वो क्या था, mu naught by four pi, I तो इसके अंदर जीरो है तो मतलब वो जीरो हो जाता था, राइट, ये हो जाता था, राइट। एम्पियर सर्किटल लॉ भी याद है ना, एम्पियर सर्किटल लॉ से निकल जाते थे ये सारी चीजें, राइट। फिर अगर ये सॉलिड होता था, ये सॉलिड होता था तो ये चीज सेम होती थी, ये चीज सेम होती थी, इनसाइड सेम नहीं होता था। इनसाइड क्या निकलता था, mu naught by four pi two I by R, इसको आर से मल्टीप्लाई कर देते थे और आर से डिवाइड कर देते थे, बोलो हाँ या ना, ठीक है। इसको ऐसे करते थे ना, two I mu naught by, बताओ समझ आया कि नहीं, ठीक है। इसको आर से मल्टीप्लाई कर देते थे, इसको अगर ये जो ये नीचे आर है इसको आर से मल्टीप्लाई कर देते थे और आर से डिवाइड कर देते थे, ये आ जाता था आपका सॉलिड के इनसाइड वाला केस, ठीक है। चलिए अब और क्या था, और क्या था भैया, और हमारा ये था कि, अ, हाँ सोलिनॉइड पढ़ा था, सोलिनॉइड पढ़ा था, ठीक है ना दोस्तों। सोलिनॉइड का बी क्या था, mu naught N I, mu naught N I, N क्या था भैया, number of turns divided by total length, ठीक है। एन क्या था, total number of turns divided by total length, मतलब number of turns per unit length होता था, राइट। यही हमने क्या पढ़ा था कि सोलिनॉइड के केस में बाहर Magnetic Field जीरो, इधर और इधर B by two, B by two होती है, राइट, एजेस पर B by two, B by two होती है, अंदर बी होती है यूनिफॉर्म, राइट। फिर हमने पढ़ा था टोरोइड, फिर हमने टोरोइड पढ़ा था, टोरोइड का भी Magnetic Field सेम ही होता है, B is equal to mu naught N I होता है। इसमें एन क्या हो जाता है, number of turns per unit length की बजाय अब क्या है, मतलब सर्कमफ्रेंस, तो हो जाएगा टू पाई आर एवरेज, ठीक है। जिन जिन को इसमें फील नहीं आई, I would request last class एक बार देख लीजिए, राइट। मैंने आपको पूरा एक बार फॉर्मूला शीट बता दिया यहाँ पर ताकि आपको थोड़ा क्लियर हो जाए कि हाँ यार करना क्या था। इज दैट क्लियर? बताओ, चमका के नहीं? कितने बच्चों को समझ आ गया? ठीक है, तो ये सारी चीजें ऑलरेडी हम कर रखे हैं, ठीक है, ये सारी चीजें हम कर रखे हैं। कॉन्फिडेंस आ रहा है इसमें? ठीक है सर, लास्ट फॉर्मूला रिपीट कर दो, कौन सा, ये वाला। देखो इसमें क्या था, म्यू नॉट एन आई होता है, एन क्या होता है, number of turns per unit length, but toroid क्या है, ऐसा है ना, टोरोइड तो भैया ऐसा है, ठीक है, टोरोइड तो ऐसा है आपका, राइट। अब इसकी कौन सा, अ, वो लोगे, टू पाई आर में रेडियस कौन सा लोगे, इसकी लेंथ क्या हो जाएगी, सर्कमफ्रेंस, राइट। सर्कमफ्रेंस होता है टू पाई आर, कौन सा लोगे, आर एवरेज लेते हैं, ठीक है। तो अगर आपको ये ए दे रखा है, ये बी दे रखा है, तो आर एवरेज ये बीच वाला होता है, A plus B by two, ये तो ये आर एवरेज। जनरली सवाल में आपको आर एवरेज ही दे रखा होता है, रेडियस ऑफ अ टोरोइड। चमका। तो ये सारी चीजें दोस्तों हम लास्ट तक कर चुके हैं, ठीक है। आज का टॉपिक है कि अगर एक Moving Charge को Magnetic Field में रख दिया जाए तो उस पर एक फोर्स लगता है, ठीक है, उस पर एक फोर्स लगता है। तो एक बात बताओ यार, टेंथ क्लास में आप सबने ये पढ़ा होगा, एक ऐसा एक्सपेरिमेंट होता था, सच बताना किसी को याद है कि नहीं, एक ऐसे इस पे, एक ऐसे इस पे, अ, दो वायर्स के बीच में एक कॉपर की इसको लगा दिया जाता था ऐसे, ठीक है, एक कॉपर की इसको लगा दिया जाता था दो वायर्स के बीच में और इसको करंट दे दिया जाता था। मान लो इसको मैंने करंट दे दिया, इसको मैंने करंट दे दिया पॉजिटिव, ये दे दिया नेगेटिव, तो यहाँ से करंट कैसे जा रहा है भैया, पॉजिटिव से नेगेटिव, पॉजिटिव से नेगेटिव करंट जा रहा है। फिर इसके बगल में क्या रख देते थे, राइट, इसके बगल में यहाँ पर एक मैग्नेट रख देते थे, याद है, यहाँ पर ऐसे एक मैग्नेट रख देते थे, यू शेप मैग्नेट रख देते थे। तो मान लो यहाँ पर नॉर्थ पोल है मैग्नेट का, ठीक है, और यहाँ पर मैग्नेट का साउथ पोल है, ठीक है, ऑब्वियसली यहाँ पर, तो यहाँ पर Magnetic Field क्या होगी, north to south, Magnetic Field north to south होती है ऐसे। तो हमने देखा था कि भैया ये मूव करने लगता है, बोलो हाँ या ना, राइट। आपने टेंथ क्लास में भी ये पढ़ रखा होगा, right, force on a current carrying conductor in a magnetic field, right, Fleming's left hand rule पढ़ते थे, याद है कि नहीं, फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल पढ़ते थे, राइट। पर हमने टेंथ क्लास तक इसका जो कैलकुलेशन है या मैग्नीट्यूड ऑफ दिस फोर्स, ये फोर्स कितना होता है, ये अभी तक हमने नहीं पढ़ रखा, ठीक है। आप में से जो बच्चे ड्रॉपर्स हैं उन्होंने पढ़ रखा होगा, बट अभी तक जितना आपने पढ़ रखा है इलेवेंथ में, अ, टेंथ में, आपने ये नहीं पढ़ रखा कि कितना फोर्स लगता है, बोलो हाँ या ना। तो आज हम क्या पढ़ेंगे, आज हम क्या पढ़ेंगे कि इस पर फोर्स कितना लगता है, कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये सारी चीजें, राइट। एक्सपेरिमेंटली अगर आपको देखना है तो दोस्त ये कुछ ऐसा ही है, ठीक है। मैंने यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये एक मैग्नेट है, दिख रहा है, ये एक मैग्नेट है, राइट। और यहाँ पर बीच में एक कॉपर का वो है, अ, वायर है, जिसमें जैसे मैं करंट देता हूं इस पर एक फोर्स लगता है, जैसे मैं करंट देता हूं इस पर एक फोर्स लगता है, राइट। यही चीज आज हमें डिस्कस करनी है कि ये फोर्स क्या है, कैसे निकालते हैं, कितना लगता है, ठीक है। और इसको हम क्या करेंगे, to make it much simpler, आज हम वैसा नहीं करेंगे कि भैया एक कंडक्टर पर कितना फोर्स लगता है, आज हम करेंगे कि एक Moving Charge पर, एक Moving Charge पर कितना फोर्स लगता है, ठीक है। तो आज का टॉपिक हमारा क्या है कि एक Moving Charge पर कितना फोर्स लगता है वो हम समझेंगे, ठीक है। Force on a moving charge in a uniform magnetic field, uniform magnetic field में फोर्स कितना होगा। देखो अब मैं क्या बनाता हूं, मैं एक प्लेन बना लेता हूं दोस्त, ठीक है, मैं एक प्लेन बना लेता हूं लाइक दिस, ठीक है। मान लो ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया और ये जेड हो गया।
ठीक है। मान लो इस एक्स वाई जेड प्लेन में Magnetic Field, Magnetic Field को किससे लिखते थे दोस्त? बी से लिखते थे। Magnetic Field को बी से लिखते थे और एक ये वेक्टर क्वांटिटी होती थी Magnetic Field. अब मान लो यहां पर Magnetic Field इस प्लेन पर है, इस डायरेक्शन में, मेरी Magnetic Field की डायरेक्शन ये है, ध्यान देना, मेरी Magnetic Field की डायरेक्शन ये है। So that is my direction of B vector, ठीक है। मेरा Magnetic Field एक्स डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है। अब यहां से मैंने एक चार्ज पार्टिकल को कुछ ऐसे भेजा इसी प्लेन में, ध्यान देना, इसी प्लेन में कुछ ऐसे भेजा, कौन से प्लेन में? एक्स जेड प्लेन में भेजा ऐसे, विद अ वेलोसिटी v, ठीक है, v वेलोसिटी से ऐसे भेज दिया, v वेलोसिटी से ऐसे भेज दिया, such that it makes it makes an angle theta with magnetic field, such that it makes an angle theta with magnetic field, right? अब फोर्स कितना होगा, देखो फोर्स कितना होगा, कैसे निकालते हैं फोर्स, इस पर कोई ना कोई फोर्स तो लगेगा ही। फोर्स कितना होगा, इसका charge multiply by V cross B, ठीक है। So that is how you calculate the force on a moving charge. Moving word बहुत इंपॉर्टेंट है यहां पर। मान लो अगर ये चार्ज मूविंग नहीं है, मान लो अगर ये चार्ज मूविंग नहीं है, इस पर कोई भी फोर्स नहीं लगेगा। कोई बताएगा क्यों? कोई बताएगा क्यों? लॉजिकली कोई सोच के बताएगा कि अगर यहां पर मैंने क्यू चार्ज को बिना मूव किए हुए रख दिया, उसकी कोई वेलोसिटी नहीं है, रख दिया, उस पर कोई फोर्स नहीं लगेगा। कोई बताएगा क्यों? कोई बताएगा क्यों? अगर इससे पहले वाले चैप्टर में हमने क्या पढ़ रखा था कि भैया अगर एक क्यू चार्ज को आप इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दो, एक इलेक्ट्रिक फील्ड में क्यू चार्ज को रख दो, तो उस पर फोर्स होता था एफ बाई क्यू। तो फोर्स क्या होता था? ई इंटू क्यू। भले ही वो चार्ज स्टेशनरी है, मूविंग है, उस पर एक फोर्स लगता था, बोलो हाँ या ना, ठीक है, उस पर एक फोर्स लगता था। अब यहां पर फोर्स नहीं लगता जब तक वो मूव नहीं कर रहा। सोच के देखो ऐसा क्यों होता होगा, ऐसा सोचो इस पर फोर्स लगता ही क्यों होगा। Magnetic Field मतलब कुछ मैग्नेट, मैग्नेट है, मतलब Magnetic Field है। एक moving charge अपने आसपास भी Magnetic Field बनाता है, बोलो हाँ या ना। एक moving charge अपने आसपास भी Magnetic Field बनाता है। तो अगर ये Magnetic Field इस Magnetic Field के साथ साथ कुछ, मतलब ये इसके अगल बगल कोई दूसरा, एक मैग्नेट के पास में एक दूसरा मैग्नेट रख दो, तो अट्रैक्शन या रिपल्शन होता है, बोलो हाँ या ना, राइट। वही अगर यहां पर एक moving charge है तो इसके आसपास एक Magnetic Field होगी, वो इंटरफेयर करेगी इस एग्जिस्टिंग Magnetic Field से, तो या तो ये इधर घूमेगा उधर घूमेगा, कुछ भी होगा, राइट, बट इस पर एक फोर्स लगेगा, राइट, ठीक है। चलिए बढ़िया, आ रही है बात समझ। तो सिंपल फॉर्मूला क्या है, force on a moving charge in a uniform magnetic field is Q V cross B, V cross B into Q. Is that clear? Q V cross B. अब एक चीज को ध्यान से देखो, आपको पता है क्रॉस प्रोडक्ट क्या होता है?
ए क्रॉस बी क्या होता है? ए बी साइन थीटा। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं? Q V B sine theta, ठीक है, Q V B sine theta. F is equal to Q V B sine theta. ये क्या है? इसका मैग्नीट्यूड। एफ का मैग्नीट्यूड क्या हो गया? Q V B sine theta, where theta is the angle between V vector and B vector, right. V और बी का जो एंगल है वो थीटा है। बताओ इतनी बात चमकी के नहीं, राइट। तो F is equal to Q V B sine theta, right. F is Q V cross B. अच्छा, अब इतनी बात अगर आपको चमक गई तो दोस्तों एक बात मुझे बताओ, एक बात मुझे बताओ कि अगर कोई क्रॉस प्रोडक्ट होता है, जैसे मैंने बोला C is A cross B, ठीक है, तो इसका क्या मतलब होता है? C वेक्टर, राइट, का जो, अ, डायरेक्शन है वो क्या होता है? Perpendicular to both A and B, right. इसी तरह से अगर मैंने बोल दिया F is equal to Q, Q तो एक कांस्टेंट है, राइट, V cross B, तो क्या दोस्तों मैं ये बोल सकता हूं कि force is perpendicular to V vector and force is perpendicular to B vector? बोलो हाँ या ना। अगर क्रॉस प्रोडक्ट होता है तो क्रॉस प्रोडक्ट का जो वो निकलता है, लाइक ए क्रॉस बी, उसका डायरेक्शन क्या होता है? डायरेक्शन एक तो आप निकालते हो राइट हैंड थंब रूल से, राइट, वी क्रॉस आर, ये वाला डायरेक्शन हो गया, बोलो हाँ या ना, सॉरी वी क्रॉस बी, ये वाला डायरेक्शन हो गया, तो इसका डायरेक्शन क्या हो जाएगा? अलोंग वाई एक्सिस। बोलो समझ आ रही है क्या नहीं? अलोंग वाई एक्सिस, इसका डायरेक्शन क्या हो जाएगा? अलोंग वाई एक्सिस। तो ये फोर्स का डायरेक्शन क्या हो जाएगा? Along Y axis. It will be perpendicular to V, perpendicular to B, right. ये जो फोर्स लगेगा वो परपेंडिकुलर होगा Magnetic Field के, परपेंडिकुलर होगा वेलोसिटी वेक्टर के। बताओ क्लियर? बढ़िया, समझ आ गया? बताओ इतनी बात सबको समझ आ गई? बताओ ठीक है, is that clear? Simple formula जो दोस्तों आपको याद करना है that is F is equal to Q V cross B, ये वेक्टर फॉर्म में, F is equal to Q V B sine theta, ये आपका क्या मैग्नीट्यूड फॉर्म में, कि उसका मैग्नीट्यूड कितना होगा दोस्त, right. F is equal to Q V B sine theta, right, where Q is the magnitude of this charge, V is the velocity, B is the magnetic field. Constant magnetic field की बात कर रहे हैं, मतलब यूनिफॉर्म Magnetic Field की, Magnetic Field अभी चेंज नहीं हो रहा, ठीक है। तो F due to magnetic force, इसको एफ एम भी लिखते हैं, क्योंकि आगे चलकर आप जब लॉरेंस फोर्स पढ़ोगे तो उसमें क्या होता है, Magnetic Field की वजह से, इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से दोनों आ जाता है। तो जनरली हम रिप्रेजेंट करते वक्त force due to magnetic field को एफ एम लिखते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, क्यू वी क्रॉस बी। बोलो क्लियर है कि नहीं, right. F is equal to Q V cross B, magnitude कितना हो जाएगा, B Q V sine theta या Q V B sine theta. Clear? चलिए बढ़िया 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 बढ़िया, ठीक है। Theta is the angle between V and B. अब दो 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 तीन केसेस हो गए, जैसे F M is zero, F M कब जीरो होगा, एक बात बताओ, एफ एम आपका सीधा सीधा क्या निकला, Q V B sine theta. F M zero कब होगा, या तो भैया आपका क्यू जीरो हो जाए, राइट, या सॉरी चार्ज जीरो हो गया तो मतलब, अ, फिर वो हो गया, ठीक है, अगर आपका क्यू जीरो है मतलब चार्ज न्यूट्रल है, राइट, या फिर आपका बी जीरो है, राइट, या फिर आपका वी जीरो है, बोलो हाँ या ना। ये कब कब जीरो हो जाएगा, ये पूरी क्वांटिटी कब जीरो हो जाएगी, या तो आपका क्यू जीरो हो जाए मतलब चार्ज न्यूट्रल है, या फिर वी जीरो मतलब वो मूव ही नहीं कर रहा, या बी जीरो Magnetic Field ही नहीं है, या फिर sine theta zero. Sine theta zero कब होता है, साइन जीरो पे जीरो होता है, मतलब थीटा आपका क्या हो जाएगा, या जीरो डिग्री या फिर 180 डिग्री, बोलो हाँ या ना, जीरो डिग्री या 180 डिग्री, राइट। तो ये बहुत अच्छा यहां से ये निकल गया कि अगर मेरी Magnetic Field दोस्त इस डायरेक्शन में है और अगर या तो मैं इसी के डायरेक्शन में चल रहा हूं, मेरा वी वेक्टर या इस डायरेक्शन में है या फिर वी वेक्टर इस डायरेक्शन में है, दोनों वक्त जो फोर्स लगेगा on this charge particle due to this magnetic field will be zero, right. दोनों तरफ इस पर फोर्स क्या लगेगा, जीरो लगेगा। तो कहने का मतलब ये Newton's, uh, uh, basically Newton's first law क्या बोलता था कि अगर एक बॉडी यूनिफॉर्म वेलोसिटी में चल रही है तो चलती रहेगी until unless external forces apply to it. तो कहने का मतलब क्या है दोस्त, अगर ये थीटा जीरो डिग्री हुआ या 180 डिग्री हुआ तो वो सीधा यूनिफॉर्म वेलोसिटी में चलता रहेगा। क्लियर हो गया दोस्तों, ठीक है, वो सीधा यूनिफॉर्म वेलोसिटी में चलता रहेगा। F is equal to Q V B sine theta, या Q zero हो, V zero हो, B zero हो, या फिर साइन थीटा आपका जीरो हो, मतलब थीटा जीरो या 180 डिग्री हो, ठीक है। चलिए right, V is equal to zero charge अगर रेस्ट पर है, ये सब पढ़ लिया हमने। थीटा जीरो या 180 डिग्री पर पैरेलल या एंटी पैरेलल चल रहा है। एफ एम मैक्सिमम कब होगा, एफ एम की वैल्यू मैक्सिमम कब होगी, एफ एम क्या है, Q V B sine theta, Q V B sine theta, मतलब जब साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू होगी, साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, 1 at theta is equal to 90 degree, बोलो हाँ या ना। तो अगर आपका V और B परपेंडिकुलर है, is perpendicular, then F is maximum, then F is maximum, बोलो हाँ या ना, राइट। परपेंडिकुलर अगर है तो फोर्स मैक्सिमम होगा, मतलब अगर मेरी Magnetic Field ऐसे जा रही है और मेरा चार्ज पार्टिकल ऐसे जा रहा है such that the angle between them is 90 degree, तो फोर्स मैक्सिमम होगा।
क्लियर है ना दोस्त? फोर्स मैक्सिमम कब होगा? जब angle between velocity and, uh, magnetic field vector is 90 degree, right. तो अगर सामने की तरफ Magnetic Field है और मैंने ऐसे उसको उछाल दिया, इलेक्ट्रॉन को ऐसे उछाल दिया, तो V ये 90 डिग्री हो गया, मैक्सिमम फोर्स लगेगा। बताओ एनी डाउट्स गाइस? अगर समझ आ रहा है, मजा आ रहा है तो लाइक पक्का कीजिएगा, ठीक है। F is equal to Q V B sine theta में हमें पता लग गया कि भैया F की वैल्यू मैक्सिमम कब होगी, जब साइन थीटा आपका मैक्सिमम होगा, मतलब थीटा 90 डिग्री होगा। क्लियर? थीटा जब दोस्त आपका 90 डिग्री होगा, राइट। अब इसका डायरेक्शन कैसे निकालते हैं? डायरेक्शन कैसे निकालोगे? मैंने बोल दिया मान लो भैया B का डायरेक्शन ये है, B का डायरेक्शन ये है, राइट, और मेरे पास एक इलेक्ट्रॉन है जो कि इस डायरेक्शन में घूम रहा है, राइट। तो वेलोसिटी वेक्टर क्या है? वेलोसिटी वेक्टर इस डायरेक्शन में, मेरा चार्ज पार्टिकल इसमें जा रहा है, B इधर है, राइट। तो डायरेक्शन आप कैसे निकालोगे बताओ, डायरेक्शन कैसे निकालोगे? देखो अल्टीमेटली तो आप क्या कर रहे हो, इट्स अ क्रॉस प्रोडक्ट, बोलो हाँ या ना, it is a cross product, right. अब क्रॉस प्रोडक्ट क्या है? V cross B, right, V cross B। तो या तो मैं सीधा सीधा क्या कर लूं, ये मेरा V हो गया, ठीक है, ये मेरा V हो गया, ये B हो गया, तो V क्रॉस B बाहर की तरफ लगेगा, V क्रॉस B बाहर की तरफ लगेगा, बोलो हाँ या ना। क्रॉस प्रोडक्ट ऐसे ही निकालते थे ना, V क्रॉस B बाहर की तरफ निकलेगा, ठीक है। या फिर इसका दो तीन रूल्स हैं जो आप याद कर सकते हो। One of the most easiest is left hand rule, left hand rule, right, left hand rule. अब लेफ्ट हैंड रूल क्या बोलता है कि भैया आप अपना लेफ्ट हैंड लो और इसमें तीनों फिंगर्स ऐसे स्ट्रेच कर दो, राइट, थंब, इंडेक्स फिंगर, ये वाला ऐसे इस तरह से आप स्ट्रेच कर दो, राइट। आपने कर दिया ऐसे, ये ऐसे ऐसे ऐसे, ऐसा ही कुछ होगा ना, ये तीनों फिंगर्स आपने स्ट्रेच कर दी, राइट। अब आपको क्या याद रखना है, father mother child, right, father mother child, right. तो मतलब क्या है, फोर्स, Magnetic Field, करंट, ठीक है, Magnetic Field और करंट। अब देखो अगर मैं इलेक्ट्रॉन की बात कर रहा हूं, ठीक है, तो, तो भैया उल्टा हो जाएगा, मैं यहां पर एक पॉजिटिव चार्ज की बात करता हूं, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज जिस तरफ जा रहा है करंट उसी तरफ जा रहा है, बोलो हाँ या ना। पॉजिटिव चार्ज जिस तरफ जा रहा है तो दोस्त करंट उसी तरफ जा रहा है, तो मैं क्या करूंगा, फोर्स मुझे निकालना है कि फोर्स का डायरेक्शन क्या है, Magnetic Field का डायरेक्शन क्या है ऊपर, करंट का डायरेक्शन क्या है इधर, तो फोर्स बाहर की तरफ आ गया ना दोस्त, फोर्स आपका बाहर की तरफ आ गया, राइट। तो फोर्स का आपका डायरेक्शन क्या आ गया, बाहर की तरफ, ठीक है, out of the plane, out of the smart board, right. यही अगर मैं दूसरे तरीके से करना चाहूं कि यार it is a cross product V cross B, V cross B से भी आपका बाहर की तरफ ही आएगा, ठीक है ना। तो आप कोई भी मेथड यूज कर सकते हो। राइट हैंड जो आपका, सॉरी लेफ्ट हैंड रूल है that is more better, right. और ये कब यूज करना होता है लेफ्ट हैंड रूल, जब आपको फोर्स का डायरेक्शन निकालना होता है, तभी जब आगे चलकर आप पढ़ोगे कि मोटर्स का वर्किंग, तो आप लेफ्ट हैंड रूल यूज करते हो।
क्योंकि वहां पर क्या होता है, वहां पर फोर्स निकालना होता है। क्लियर? वहां पर फोर्स निकालना होता है। Is that clear? चमक गया सबको? सिंपल ही था ना दोस्त, राइट? तो डायरेक्शन कैसे निकालोगे? डायरेक्शन निकालोगे by left hand rule, right? अलग अलग चीजें, या तो आप basically, uh, direction of F and direction of this, right? तो हाँ, एक direction of F M, right, sign of Q, direction of Q B, we can say that Q is positive, the magnetic field alo-, along this, and Q is negative, it is उल्टा। तो ध्यान आपको बस ये देना है कि भैया जो आपका Q है, राइट, वो पॉजिटिव या नेगेटिव हो सकता है। अगर Q पॉजिटिव है तो आप इसको बस ऐसे सोचिए कि अगर Q पॉजिटिव है तो करंट उसी डायरेक्शन में बह रहा है। Q अगर नेगेटिव है तो इलेक्ट्रॉन की बात करें तो आपको उल्टा लेना पड़ेगा, ठीक है ना। इन सब चीजों में ज्यादा कंफ्यूज मत हुआ कीजिए, राइट। तो फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल जो अभी मैंने आपको समझाया वही आपको यूज करना है। Father mother child, force magnetic field current, right. दो आपको दे रखी होगी, तीसरी आपको निकालना है, ठीक है। And they are mutually perpendicular to each other, जो कि सही बात भी है, they are mutually perpendicular to each other, right. क्यों? क्योंकि मान लो अगर ये आपका V है, ये आपका B है, तो जो आपका इसका क्रॉस प्रोडक्ट निकलता है वो इसके परपेंडिकुलर होता है, ये इसके भी परपेंडिकुलर है, इसके भी परपेंडिकुलर है, ठीक है। Is it clear? Is it clear और नॉट दोस्तों? ठीक है, तो यहां से फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल से आप डायरेक्शन निकाल सकते हैं। क्लियर? बताओ, आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं दोस्तों, ठीक है। तो फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल से, इसमें राइट हैंड रूल भी आप लगा सकते हो। राइट हैंड रूल में वही कर्ल ऑफ फिंगर वाला जो मैंने बताया ना, वी क्रॉस बी से V cross B, right hand palm rule, right, वैसा भी लगा सकते हैं, राइट। द चॉइस इज योर्स, ठीक है। ऐसे आप राइट हैंड रूल से भी लगा सकते हैं। F is equal to V cross B, तो क्रॉस प्रोडक्ट के लिए राइट हैंड थंब रूल लगाते थे ना, वही की वही चीज है, राइट, वो भी आप लगा सकते हैं, राइट। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है यहां पर, वर्क डन की बात करते हैं। वर्क डन, राइट, कि वर्क डन कितना होगा इस फोर्स के द्वारा, राइट, वर्क डन कितना होगा इस फोर्स के द्वारा। आप एक बात बताओ दोस्त, मैंने अभी आपको क्या बताया, F is equal to Q V cross B, बोलो हाँ या ना, right. F is equal to Q V cross B. क्या मैं यहां से ये लिख सकता हूं that F is perpendicular to V and F is perpendicular to B? बिल्कुल लिख सकते हैं सर, ठीक है। अगर F V के परपेंडिकुलर है, राइट, तो क्या मैं लिख सकता हूं F is perpendicular to displacement as well? बोलो हाँ या ना। अगर F V के परपेंडिकुलर है तो क्या F डिस्प्लेसमेंट के भी परपेंडिकुलर नहीं है? बिल्कुल है। अगर F डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर है तो वर्क डन क्या हो जाएगा? वर्क डन क्या हो जाएगा? सोच के देखो, वर्क डन क्या होता था? वर्क डन होता था F x cos theta, बोलो हाँ या ना? ठीक है, वर्क डन क्या होता था? F into x into cos theta. Cos 90 कितना हो जाता है? जीरो, राइट। तो वर्क डन कितना हो जाएगा? जीरो। अगर, अगर फोर्स परपेंडिकुलर डायरेक्शन में लग रहा है डिस्प्लेसमेंट के, तो वर्क डन कितना हो जाता था? जीरो, राइट। और इसको आप कैसे याद रख सकते हैं? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की तरह। Uniform circular motion, circular motion, uniform circular motion में जो आपका सेंट्रीपीटल फोर्स होता था, जो अंदर की तरफ एक्ट करता था, क्या उसके द्वारा वर्क डन जीरो नहीं होता था? वो अंदर लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट बाहर की तरफ हो रहा है, वेलोसिटी टेंजेंशियल है, राइट। तो आप वहां से रिलेट कर सकते हो। सो, अ, सो बात की एक बात कि जो वर्क डन होता है आपका due to the magnetic field का force, right, work done due to the magnetic force अगर मैं बोलूं तो वो क्या हो जाएगा? जीरो, राइट। तो work done on a charge particle due to the magnetic force is equal to zero. बताओ चमका के नहीं? वेरी इंपॉर्टेंट है ये चीज, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी फील ले लो, राइट। मैंने आपको क्या बताया भैया? F is equal to Q V cross B है, right. F is perpendicular to V, F is perpendicular to B। क्यों? क्योंकि ये जो V cross B का जो डॉट क्रॉस प्रोडक्ट निकलेगा, right, that would be perpendicular to V and B, तो यही उसका क्रॉस प्रोडक्ट है, तो F ये हो जाएगा। जब F V के परपेंडिकुलर है तो F X के भी परपेंडिकुलर है, राइट, डिस्प्लेसमेंट के भी परपेंडिकुलर है। जब F डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर है तो वर्क डन जीरो हो जाएगा। बोलो हाँ या ना? वर्क डन कितना हो जाएगा? जीरो। बताओ क्लियर के नहीं? वर्क डन आपका जीरो हो जाएगा। अब इससे एक बहुत प्यारी सी चीज निकलेगी, वो क्या? देखो वर्क डन क्या होता है? वर्क एनर्जी थ्योरम आपको याद है? Work done is equal to change in kinetic energy. जब वर्क डन जीरो है तो क्या मैं बोल सकता हूं change in kinetic energy zero है, राइट। मतलब काइनेटिक एनर्जी इनिशियल, राइट, मैं यहां से फिर क्या बोल सकता हूं, मतलब आपका kinetic energy initial is equal to kinetic energy final, right. क्या मैं यहां से इसको ऐसे लिख सकता हूं, half m v initial square is equal to half m v final square, right. क्या यहां से मैं ये लिख सकता हूं, we can simply deduce that v initial is equal to v final. तो कहने का क्या मतलब है कि एक मूविंग चार्ज पार्टिकल में अगर कोई फोर्स लगा रहा है, Magnetic Field एक फोर्स लगा रहा है, राइट, वो फोर्स उसका वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज नहीं करता। बताओ, वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज नहीं करता। क्यों? क्योंकि वो जो फोर्स लग रहा है, देखो वो perpendicular to v and perpendicular to b लग रहा है, राइट। जब फोर्स परपेंडिकुलर टू v लग रहा है तो कहने का मतलब फोर्स क्या हो रहा है, देखो फोर्स आपका क्या है, वर्क डन आपका जीरो है। ऐसे सोच के देखो कि ये एक यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में, राइट, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में v का मैग्नीट्यूड चेंज नहीं होता था दोस्त, बस डायरेक्शन चेंज होता था। बोलो हाँ या ना?
V का मैग्नीट्यूड चेंज नहीं होता था। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में V का हमेशा डायरेक्शन चेंज होता था। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की बात करूं, मैग्नीट्यूड सेम रहता था। वही चीज यहां पर हो रही है कि अगर एक मूविंग चार्ज पार्टिकल को आप एक Magnetic Field में डाल दो तो उस पर एक फोर्स लगेगा, बिल्कुल लगेगा सर, राइट। वो फोर्स की वैल्यू क्या होगी, Q V B, right, Q V B sine theta. But ये जो फोर्स है ना तो उस पर कुछ वर्क कर पाएगा क्योंकि वर्क डन जीरो आ गया, ना ही उसकी वेलोसिटी को चेंज कर पाएगा। बोलो हाँ या ना? ना ही उसकी वेलोसिटी को चेंज कर पाएगा। तो क्या करेगा, उसको एसेलरेट करेगा, मतलब उसका डायरेक्शन चेंज करेगा। इतना चमका के नहीं, उसका डायरेक्शन चेंज करेगा। और इसको आप सोचो ऐसे कि ये यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की तरह, राइट, उसका डायरेक्शन चेंज कर पाएगा। बताओ क्लियर? ठीक है ना, उसका डायरेक्शन चेंज कर पाएगा। कितने बच्चों को ये चमका, क्योंकि ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। बताओ वर्क डन कैसे जीरो होगा, कितने बच्चों को ये चमका? बताओ वर्क डन जीरो होगा, कितने बच्चों को चमका? ठीक है, वर्क डन जीरो होगा, चमक गया, ठीक है सर, वर्क डन जीरो होगा। इसको मैंने रिलेट करना है, तो कहने का मतलब है कि भैया अगर यहां पर एक Magnetic Field है और मैंने एक इलेक्ट्रॉन को या एक प्रोटॉन को ऐसे छोड़ दिया, राइट, मूविंग कहीं पर भी, थीटा मैंने कोई भी लगाया, वो क्या कर रहा है, अभी मैंने कोई स्पेसिफिक केस नहीं लिया दोस्तों, एकदम जेनरिक चल रहा है, राइट। ये वर्क एनर्जी थ्योरम एकदम जेनरिक लगाई है मैंने, ठीक है, ये वी फाइनल और वी इनिशियल एकदम जेनरिक वे में निकला है, तो मतलब उसका वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज नहीं हो रहा, राइट। जब वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज नहीं हो रहा और फोर्स लग रहा है, राइट, तो वो क्या करेगा, फोर्स, फोर्स उसका डायरेक्शन चेंज करेगा, क्योंकि एसेलरेट तो वो करेगा ही ना दोस्त, राइट। जहां पर भी फोर्स आया वहां पर एसेलरेशन हुई। अब एसेलरेशन का मतलब अब वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज नहीं हो रहा, तो जाहिर सी बात है डायरेक्शन चेंज हो रहा होगा, राइट। रिलेट करो सेंट्रीपीटल फोर्स से। सेंट्रीपीटल फोर्स क्या करता है, सेंट्रीपीटल फोर्स उसका डायरेक्शन चेंज करता है, मैग्नीट्यूड चेंज नहीं करता, राइट। बताओ इज इट क्लियर, आ गई बात समझ? So motion of a charge particle in uniform magnetic field की अगर मैं बात करूं तो वहां पर फोर्स क्या हो जाता है, Q V B sine theta. Work done कितना हो जाता है, जीरो। वी फाइनल और वी इनिशियल क्या हो जाता है, सेम, राइट। कहने का क्या मतलब है, ये जो मैग्नेटिक फोर्स है ये मैग्नीट्यूड चेंज नहीं करता, ये मैग्नीट्यूड चेंज नहीं करता, नहीं करता। इज दैट क्लियर? ठीक है, वी का, वी का मैग्नीट्यूड चेंज नहीं करता, क्या चेंज करता है फिर, उसकी डायरेक्शन चेंज करता है। क्लियर? बताओ जी, चमक गया सबको, राइट। अब इसमें केसेस लेते हैं अलग अलग। पहला केस क्या है, अगर मेरा थीटा जीरो या 180 डिग्री है, राइट, फिर हो गया, अ, थीटा 90 डिग्री है। जीरो और 180 तो बहुत सिंपल है दोस्त, जीरो और 180 तो बहुत सिंपल है। मान लो मेरा बी इस डायरेक्शन में है और बी इस डायरेक्शन में है, दो केसेस है, राइट। पहले केस में मेरा वी का डायरेक्शन भी यही है, मेरा वेलोसिटी का, अब ध्यान देना यहां पर मैं जो चार्ज पार्टिकल एज्यूम कर रहा हूं ना पॉजिटिव ही है, ठीक है। यहां पर जो मैं चार्ज पार्टिकल एज्यूम करता हूं इसमें वो पॉजिटिव ही है, राइट। यहां पर चार्ज पार्टिकल आपका मान लो ऐसा है, ठीक है, यहां पर चार्ज पार्टिकल आपका ये पॉजिटिव है, ठीक है, यहां पर चार्ज पार्टिकल पॉजिटिव है, यहां पर चार्ज पार्टिकल ऐसा है। तो अब ध्यान दी, ध्यान दीजिएगा, यहां पर अगर मैं फोर्स निकालूं तो F is equal to Q V B sine theta, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा F is equal to Q V B sine zero, मतलब जीरो। सिमिलरली यहां पर अगर निकालोगे F is equal to Q V B, right, Q V B sine कितना हो जाएगा यहां पर, साइन 180 डिग्री, मतलब ये भी क्या हो जाएगा जीरो, राइट। तो अगर एक चार्ज पार्टिकल, ध्यान देना, अगर एक चार्ज पार्टिकल इस डायरेक्शन में मैंने छोड़ दिया या उसकी डायरेक्शन में या उसकी ऑपोजिट डायरेक्शन में, तो उस पर कोई नेट फोर्स लगेगा ही नहीं। जब फोर्स नहीं लग रहा तो एसेलरेशन भी नहीं होगा, मतलब वो जिस डायरेक्शन में चल रहा था उसी में वो चलता चला जाएगा। क्लियर? बताओ, समझ आ रहा है? जो बच्चे पढ़ रहे हैं कृपया चैट वैट पर ज्यादा ध्यान मत दीजिए, फोकस कीजिए। कोई सवाल अगर आपको लगता है कि नहीं समझ आ रहा तो वो आप पूछ सकते हैं, ठीक है। आप हमेशा ये याद रखो यार, दुनिया में आपने सबका ठेका नहीं ले रखा, राइट। कौन पढ़ रहा है कौन नहीं पढ़ रहा, जस्ट फोकस। जैसे एक ना बोलते हैं कि घोड़े के ब्लिंकर्स होते हैं ना, इधर और इधर आंखों के साइड में, वैसे एटीट्यूड से पढ़ा करो कि यार मुझे किसी से मतलब नहीं है, मैं पढ़ने आया हूं, मैं पढ़ाई करूंगा, ठीक है, वैसे एटीट्यूड से पढ़ा करो, ठीक है। तो अब ये क्या हो गया, when theta is equal to 0 और 180, the magnetic force is equal to 0, hence the path of the charge particle is a straight line, undeviated when it enters parallel और एंटी पैरेलल, राइट। भले ही वो पैरेलल एंटर करे या एंटी पैरेलल एंटर करे, जो उसका मोशन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वही यूनिफॉर्म मोशन होगा, ठीक है, जैसा आ रहा था वैसा चला जाएगा। इज दैट क्लियर? यहां पर कोई फोर्स ही नहीं है, राइट। नेट फोर्स कितना हो गया, जीरो निकल गया, क्योंकि साइन थीटा आपका जीरो आ गया। इज दैट क्लियर? ठीक है, so that is one simple case, right. अगर आपका थीटा जीरो या 180 डिग्री है, अगर आपका थीटा 90 डिग्री है, ये आया मजे वाला केस। अगर आपका थीटा 90 डिग्री है, देखो अब थीटा 90 डिग्री का क्या मतलब, मेरा बी का डायरेक्शन ये है, मेरा बी का डायरेक्शन ये है, राइट, और मेरा वेलोसिटी का डायरेक्शन ये है, मेरा वेलोसिटी का डायरेक्शन ये है, राइट, वेलोसिटी का डायरेक्शन ये है, राइट। अब ध्यान दीजिए, अब यहां पर क्या होगा, ये दोनों आपस में 90 डिग्री पर हैं, राइट। अब यहां पर ये मूव करेगा, जाहिर सी बात है ये मूव करेगा, राइट, ये मूव करेगा, राइट। अब इस पर फोर्स की डायरेक्शन सोचो क्या लग रही होगी, लेफ्ट हैंड रूल यूज करूंगा, father mother child, right, father father mother child, right. Magnetic field इधर है, Magnetic Field इधर है और वेलोसिटी आपका ऊपर है, राइट, करंट आपका ऊपर है। तो इस पर फोर्स क्या लग रहा होगा, into the plane, into the plane, अंदर की तरफ फोर्स लग रहा होगा, अंदर की तरफ, राइट, जो इसको ठीक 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 अंदर की तरफ ऐसे झुका रहा है, अंदर की तरफ झुका रहा है, राइट। अब एक बात बताओ, एक बात बताओ आप, राइट, आ रही है ना आवाज, ठीक है। अब एक बात बताओ, क्या ये motion of this particle, don't you think it will become something like a circular motion only? सोच के देखो, मैंने आपको क्या बताया, यहां पर फोर्स क्या लग रहा है, फोर्स लग रहा है क्यू वी बी साइन नब्बे डिग्री, साइन नाइंटी डिग्री, तो एफ कितना हो जाएगा, क्यू वी बी, ठीक है, एफ मेरा हो गया क्यू वी बी, राइट, क्योंकि इन दोनों के बीच का एंगल नाइंटी डिग्री है, राइट। वी क्रॉस बी अगर मैं करूंगा तो इस पर फोर्स अंदर की तरफ लग रहा है, ऐसे अंदर की तरफ लग रहा है, लाइक दिस, राइट, वो उसको अंदर की तरफ झुका रहा है। क्या ये वैसा केस नहीं है कि जैसे अब एज्यूम करो कि एक सर्कुलर पाथ था, राइट, अब ये टू डी में है, उसका वेलोसिटी ऐसे था तो उस पर फोर्स ऐसे लग रहा होता था, सेंट्रीपीटल फोर्स अंदर लग रहा होता था, बारी बारी उसको अंदर खींचता था, राइट। क्या ये वही सिचुएशन नहीं है कि यहां पर, यहां पर ये ऊपर जा रहा है बट वो उसको अंदर खींच रहा है, वो उसको अंदर खींच रहा है, राइट, अंदर खींच रहा है। बताओ समझ आई कि नहीं? ये प्लेन के अंदर खींच रहा है, ये ऐसे मूव करेगा, ठीक है, ये ऐसे मूव करेगा, इतनी बात सबको चमकती है, राइट, ये अंदर खींचेगा। तो क्या मैं नहीं लिख सकता, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या मैं नहीं लिख सकता यहां का जो फोर्स होगा that only would be the centripetal force. Centripetal force क्या होता था दोस्तों, M V square by R. बताओ सेंट्रीपीटल फोर्स होता था M V square by R. बताओ याद है आप सबको? सेंट्री, देखो कभी भी पार्टिकल अगर सर्कुलर मोशन में घूमने लगे, यहां पर पार्टिकल, यहां पर this charged particle, charged particle, particle will move in circular orbit, circular orbit. और कहीं पर भी, ठीक है, कहीं पर भी अगर आपको दिखे, कहीं पर भी आपको दिखे एक पार्टिकल सर्कुलर ऑर्बिट में लग रहा है, मतलब वहां पर सेंट्रीपीटल फोर्स है, राइट। तो यहां पर फोर्स कौन सा है, ठीक है, यहां पर फोर्स कौन सा है, ठीक ठीक ठीक, यहां पर आपका यही वाला मैग्नेटिक फोर्स है, तो M V square by R will be equal to Q V B. बोलो हाँ या ना? अब इसी से बेसिस आगे आपके बहुत सवाल बनेंगे, ये बेसिक आपको क्लियर होना चाहिए। M V square by R is equal to Q V B. बताओ जी, बताओ, M V square by R is equal to Q V B. अब यहां से आप आर निकालते हो, आर, यहां से आप आर निकाल लो, आर क्या हो जाएगा दोस्त आपका, M V square by M V square by Q V B, right. तो क्या हो जाएगा दोस्त, M V by Q B. Very important, R is equal to M V by Q B. R क्या है आपका, M V by Q B, M V by Q B, बहुत इंपॉर्टेंट है।
ठीक है दोस्त, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आर क्या है, M V by Q B. R क्या है, रेडियस। ये सर्कल में घूमने लगेगा, ये सर्कल में घूमने लगेगा, राइट। उसका रेडियस क्या होगा वो यहां पर बताया गया। ये जिस सर्कल में घूमने लगेगा दोस्त, उसका रेडियस क्या है, उस सर्कल का रेडियस क्या है, वो है M V by Q B. M क्या है, mass of that particle. V क्या है, वेलोसिटी, टेंजेंशियल वेलोसिटी की बात कर रहा हूं मैं, किस वेलोसिटी से वो जा रहा है। क्यू क्या है, उस पर कितना चार्ज है, plus one E, two E, three E जितना भी। और बी क्या है, Magnetic Field. बताओ, is that clear? M V by Q B, M V by Q B, ठीक है, चमक गया। यहां से आपके पास आ गया R is equal to M V by Q B. अभी इस पर बहुत ऑपरेशंस करने हैं। R is equal to M V by Q B, ठीक है। चलिए इसको साइड में रख दीजिए। अब एक बात बताओ, क्या मैं इसको ऐसे नहीं लिख सकता? एम वी क्या होता है, मोमेंटम। आपको पता है momentum is equal to M V होता है, तो क्या मैं इसको लिख सकता हूं R is equal to momentum divided by Q B? बोलो हाँ या ना। तो ये एक दूसरा इक्वेशन बन गया, राइट, P बाय क्यू बी, बोलो हाँ या ना, ठीक है ना। यहां से आपके पास एक दूसरा इक्वेशन बन गया, बताओ, ठीक है, बिल्कुल। आपको यह भी पता है मोमेंटम क्या होता है, एमवी, राइट। अगर मैं काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम का रिलेशन देखूं तो काइनेटिक एनर्जी क्या होता था, half M V square, right, half M V square, right. और अगर मैं इसको मैं क्या करूं, हाफ एम वी स्क्वायर मेरा काइनेटिक एनर्जी होता था, right. Kinetic energy was half M V square. इसको एम से मल्टीप्लाई करो, एम से डिवाइड करो, तो ये एम स्क्वायर वी स्क्वायर हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, kinetic energy is equal to P square by two M, right. तो मैं पी को क्या लिख सकता हूँ, under root of two M kinetic energy, बोलो हाँ या ना। तो यहां से एक और फॉर्मूला भी बन जाएगा, R is equal to root two M kinetic energy divided by Q B, right. तो यहां से इसका काइनेटिक एनर्जी में भी इक्वेशन निकल गया, ठीक है, two M kinetic energy divided by Q B, right. Main क्या था, मेन फॉर्मूला क्या था दोस्त, ये वाला, ठीक है, मेन फॉर्मूला था ये वाला। और ये भी कहां से आया, मैंने सेंट्रीपिटल फोर्स को इस Magnetic फोर्स से इक्वेट कर दिया, तो यहां से आर आ गया दोस्त, राइट। अब मैं आर में मोमेंटम का भी डाल सकता हूं, काइनेटिक एनर्जी भी डाल सकता हूं, ऐसे अलग अलग चीजें मैं कर सकता हूं। बताओ इतना क्लियर हुआ कि नहीं? बताओ जी, इतना सबको समझ आ रहा है, क्लियर हुआ कि नहीं? एनी डाउट्स बताओ, क्लियर? अब यहां से एक और चीज भी आपसे पूछ ली जाती है कि भैया इसका टाइम पीरियड बताओ, इसका टाइम पीरियड बताओ, टाइम पीरियड बताओ। टाइम पीरियड क्या होता है? Time period is capital T, right. कि भैया एक रेवोल्यूशन में कितना टाइम लगा, राइट, एक रेवोल्यूशन में कितना टाइम लगा, अच्छा, राइट। तो speed is equal to distance by time, time is equal to distance by speed. Distance कितना है, कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, टू पाई आर, divided by V. बोलो हाँ या ना? Two pi R divided by V. चलिए आर अभी अभी हमने निकाला है ताजा ताजा, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, two pi by V into R को क्या लिख दो, M V divided by Q B. V से वी कैंसिल हो गया, टाइम पीरियड क्या आ गया दोस्त आपका यहाँ पर, टू एम, अ, टू पाई एम टू, अरे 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 ठीक है, वेट वेट वेट, हाँ यहां से आपके पास टाइम पीरियड क्या आ जाएगा, टाइम पीरियड आ जाएगा two pi M divided by Q B. अब ये दिखने में बहुत सिंपल सा फॉर्मूला लग रहा है, बट बहुत तगड़ा फॉर्मूला है, two pi M by Q B, two pi M by Q B, ठीक है। दिखने में बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है, बट पता है तगड़ा क्यों है भैया? यहां से हमें पता लग रहा है एम कांस्टेंट है, राइट, क्यू कांस्टेंट होगा, राइट, बी आपका कांस्टेंट होगा, कांस्टेंट Magnetic Field. तो कहने का क्या मतलब है, time period, time period is independent, independent of V. Time period V से ही इंडिपेंडेंट है, बताओ कर लो बात, वी से ही इंडिपेंडेंट है। समझ आ रही है बात? कितना तगड़ा ऑब्जर्वेशन है कि भैया अगर एक Magnetic Field के अंदर एक चार्ज पार्टिकल डाला तो टाइम पीरियड एक कंप्लीट रेवोल्यूशन करने में कितना टाइम लेगा, राइट, दैट इज इंडिपेंडेंट। तो हर एक सेम टाइम लेगा, हर चार्ज पार्टिकल सेम टाइम लेगा, इसको जितनी भी वेलोसिटी से फेंक दो, राइट। बट हाँ एक चीज जरूर होगी कि अगर आप उसने ज्यादा वेलोसिटी से फेंका तो उसका रेडियस बहुत ज्यादा हो जाएगा, राइट, रेडियस बहुत ज्यादा हो जाएगा, राइट। आ रही है ना बात समझ? उसका रेडियस ज्यादा हो जाएगा, वो ज्यादा ट्रेवल कर रहा होगा, राइट। बट टाइम पीरियड क्या है, एक रेवोल्यूशन में कितना टाइम लग रहा है वो सेम होगा। बताओ, एक रेवोल्यूशन में सेम होगा। तो कहने का कितना मतलब ये कितनी सही चीज है, राइट, कि मतलब भैया जो टाइम पीरियड है ना, अब इसके आपको टाइम पीरियड और ये, ये दोनों फॉर्मूलेज ना are a must, right. Learn करना है, रटना है, फॉर्मूला शीट में लिख लो, जो करना है कर लो, पर ये तो भैया आपको लिखना ही पड़ेगा। Time period is equal to two pi M by Q B, R is equal to M V by Q B. बताओ एनी डाउट्स? किसी को कोई भी डाउट्स है यहां तक? बताओ किसी को कोई भी डाउट्स है यहां तक? सारी ये पूरी स्लाइड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके लिए, ठीक है, क्लियर? ये निकल गया। अच्छा अब एक बात बताओ, क्या मैं लिख सकता हूं, अ, delta V is equal to work done divided by charge? बिल्कुल लिख सकते हैं सर, पोटेंशियल चैप्टर में तो पढ़ा ही था, right. Potential difference is equal to work done by charge. क्या मैं लिख सकता हूं work done is equal to potential difference into charge? ठीक है सर, ये भी लिख सकते हैं, राइट। क्या मैं वर्क डन को काइनेटिक एनर्जी लिख सकता हूं? एनर्जी क्या होती है? Energy is the capacity to do work. तो क्या मैं लिख सकता हूं kinetic energy is equal to Q into V? मतलब कितना पोटेंशियल है, कितना पोटेंशियल है, कितना चार्ज है, क्यू इंटू वी, बताओ, राइट। तो again a very important formula, राइट। तो यही फॉर्मूलेज हैं दोस्तों जो आपको याद करने पड़ सकते हैं इस वाली क्लास से रिलेटेड। मोस्टली क्या है, मैंने R is equal to M V by Q B, ये जो बेसिक फॉर्मूला है ये कहां से आया, ये जो फो-, मैग्नेटिक फोर्स है इसको मैंने इक्वेट कर दिया किससे, सेंट्रीपीटल फोर्स से। सेंट्रीपीटल फोर्स क्या होता था, M V square by R, right. इसको मैंने M V square by R से इक्वेट कर दिया, वहां से मेरे पास आर निकल गया कि भैया अगर एक चार्ज पार्टिकल को मैंने ज्यादा वेलोसिटी से फेंका तो वो ज्यादा बड़ा सर्कल ट्रेवल करेगा, कम से फेंका तो वो कम बड़ा सर्कल ट्रेवल करेगा, यहां से आर आ गया, राइट। मुझे पता था एम वी क्या होता है, मोमेंटम से रिलेट कर दिया मैंने, तो एक मेरा फॉर्मूला मोमेंटम में आ गया, यही मोमेंटम और काइनेटिक एनर्जी का भी रिलेशन पता था तो एक आर भी आ गया, राइट। मतलब आर मोमेंटम के फॉर्म में निकल गया, काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में निकल गया। अब ये सब रटने नहीं है, बट हाँ ये आपको याद करना है, क्योंकि ये याद कर लिया तो ये हो जाएगा। टाइम पीरियड क्या होता है, time period is number of revolutions, अ, मतलब एक रेवोल्यूशन में कितना टाइम लगा, राइट। एक रेवोल्यूशन में मतलब टाइम पीरियड एक रेवोल्यूशन में उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, पहले ये बताओ डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया, टू पाई आर। स्पीड कितनी थी, वी। ये यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की तरह है दोस्त, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की बात की जा रही है। ये सारी चीज कहां पर मैं अप्लाई कर रहा हूं, ध्यान देना, ये सारी की सारी चीज मैं कहां अप्लाई कर रहा हूं दोस्त, राइट। ये सारी, अब यहीं पर ना आप ये भी लिख सकते हो, it is V perpendicular, right. ये वी परपेंडिकुलर की बात कर रहा हूं मैं, राइट। जब V vector is perpendicular to B vector, right, तो ये सारे के सारे केसेस कौन से हैं, जब आपका v is when theta is 90 degree, ठीक है। अगर थीटा 90 ना हो तो यहां पर उसका कंपोनेंट वैल्यू लेना पड़ेगा जो इसके परपेंडिकुलर है। बोलो हाँ या ना, इज दैट क्लियर? तो ये v परपेंडिकुलर वाले की बात कर रहे हैं, तो ये लिख लिया, ये लिख लिया, काइनेटिक एनर्जी से रिलेशन आ गया। बताओ कितने बच्चों को चमका? इजी है, it is not difficult, right. ये सारे फॉर्मुलेज आप लिख लीजिए, ये सारे फॉर्मुलेज आप लिख लीजिए। कहीं बुक्स में जैसे डीसी पांडे वगैरह में इसको ओमेगा के फॉर्म में भी बता रखे, तो आपको ये टाइम पीरियड पता लग गया, राइट। ओमेगा मतलब आपको v पता लग गया, v is equal to R omega कर लीजिए, ठीक है ना। V is equal to R omega से आप ओमेगा की टर्म्स में भी निकाल सकते हो, राइट। चलिए क्लियर। देखो तो यहां से आपने सारे कर लिए, ये सारे कर लिए, ये सारे मैंने आपको बता दिए हैं फॉर्मुलेस इजी मेथड में, ठीक है। तो यहां से आपके पास निकल गया, राइट। काइनेटिक एनर्जी आ जाएगा उसमें, मैंने ये काइनेटिक एनर्जी के अंडर रूट में लिया, अगर काइनेटिक एनर्जी निकालना है वो आ जाएगा, ठीक है, ये सब आ जाएगा। काइनेटिक एनर्जी क्यूवी से रिलेट किया, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी क्यूवी से रिलेट हुआ, ये सारी चीजें हम पढ़ चुके हैं। Time period two pi M by B Q निकला, two pi M by B Q, ठीक है, ये सारी चीजें हम पढ़ चुके हैं। ओमेगा का बता रहा था मैं, ओमेगा, ओमेगा क्या होता है, two pi by, uh, time period, ठीक है, तो ओमेगा क्या हो जाएगा, two pi by T, right. तो बस इसको, अ, टी आपने अभी अभी निकाला ही है, तो उसको इक्वेट कर देना, तो यहां से आपके पास ओमेगा भी आ जाएगा, ठीक है ना। ओमेगा क्या होता है, ठीक है, यहां से आप ओमेगा भी निकाल लेना, two pi by this, right, तो टू पाई बाई दिस, तो क्यू बी बाई एम आ जाएगा, ठीक है ना, टू पाई एम है ना, तो वहां पर आपका क्यू बी बाई एम आ जाएगा, क्यू बी बाई एम, तो ओमेगा भी निकाल लेना, ठीक है। Is that clear?
ठीक है ना। ओमेगा आपका क्या होता है, ओमेगा होता है two pi into time period, uh, into frequency, right, या फिर two pi by T, two pi by T, right. अच्छा, यहां से एक अच्छी चीज याद आ गई, फ्रीक्वेंसी अगर वो पूछ ले, अगर वो फ्रीक्वेंसी पूछ ले तो फ्रीक्वेंसी क्या होता है दोस्त, one upon time period. Frequency is equal to one upon time period is equal to कितना हो जाएगा, Q B by two pi M. तो फ्रीक्वेंसी भी कई बार पूछ सकता है कि भैया फ्रीक्वेंसी बताओ, राइट। तो आप ये सारी चीजें कर सकते हो। बताओ any problem, is it clear और नॉट, राइट। तो यहां से आपका ये जो 90 डिग्री वाला केस है ना दोस्त, देखो 0 और 180 वाला तो बहुत सिंपल केस है, वहां तो फोर्स लगेगा ही नहीं। 90 डिग्री में वो सर्कुलर घूमने लग जाएगा। सर्कुलर घूमते ही आपने क्या किया, वो फोर्स को इक्वेट कर दिया सेंट्रीपीटल फोर्स से। जैसे ही आपने सेंट्रीपीटल से इक्वेट किया तो आपके पास ये आर आ गया कि कितना रेडियस, उसी से आपने ये सारे फॉर्मुलेज निकाल लिए। सारे फॉर्मुलेज इंपॉर्टेंट है दोस्त, ठीक है, ये सारे के सारे फॉर्मुलेज आपके इंपॉर्टेंट है। तो यहां से आपने ये सारे फॉर्मुलेज निकाल लिए, ठीक है, ये सारी चीजें आपकी हो जाएंगी, ठीक है ना दोस्त, राइट। अब यही फ्रीक्वेंसी भी आपका निकल जाएगा, हर चीज निकल जाएगी आपकी, ठीक है, राइट। अब राइट, आफ्टर टाइम टी अगर निकालना हो, राइट, अगर आफ्टर टाइम टी निकालना है तो आपको पता ही है, मतलब ये यूनिफॉर्म मोशन में चल रहा है, यूनिफॉर्म मोशन में चल रहा है तो आप निकाल सकते हो कितना है, ठीक है। अब अगला केस होता है when theta is other than, right, उसमें ज्यादा मत करो, मैं, अ, स्लाइड्स में डाल देता हूं सारी की सारी चीजें ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, राइट, बट उसमें ज्यादा आप लोड मत लो, जितनी चीजें बताने लायक हैं जो आपकी नीट के लिए इंपॉर्टेंट है वो मैं सब आपको बताता चल रहा हूँ, ठीक है। देखो अगर अब theta is moving at an angle other than 90, 0 या 180, देखो 0 और 180 पे तो फोर्स 0 लग रहा था, 90 पे सेंट्रीपीटल फोर्स के इक्वल हो गया था, राइट। अब मान लो ये जो थीटा है वो other than any of these theta है, तो क्या होगा, तो क्या होगा दोस्त, ध्यान दीजिए। मान लो अब मेरा बी वेक्टर ये है, ठीक है, यहां पर भी इन्होंने इ-, इधर ही कर रखा है, मान लो इसको ऐसे बनाते हैं, ठीक है। अब इसको ऐसा देखिए, मान लो ये मेरा बी वेक्टर है, ये मेरा बी वेक्टर है, और जो मेरा वी वेक्टर है that is at an angle this, V vector एक थीटा एंगल पर है ऐसे, राइट। अब वी थीटा एंगल पर है ऐसे, ठीक है जी। अब क्या होगा, अब मैं क्या करता हूं दोस्त, ध्यान दीजिए, अब ये ऐसा है, राइट। अब मुझे नहीं पता भैया थीटा पे क्या होगा, मुझे पता है कि अगर 0 डिग्री और 90 पर, अ, 0 पर 180 पर क्या होगा, राइट, और 90 पर क्या होगा, राइट। तो अब मैं क्या करता हूं, इसके दो कंपोनेंट्स बना लेता हूं। बताओ, इसको, इसके मैं दो कंपोनेंट्स बना लेता हूं, किसी को कोई प्रॉब्लम? ये क्या हो जाएगा दोस्त, ये हो जाएगा वी कॉस थीटा, और ये क्या हो जाएगा दोस्त, v sine theta, v sine theta, बोलो हाँ या ना, v cos theta, v sine theta. अब एक बात पर ध्यान दीजिए, ये जो v cos थीटा वाला कंपोनेंट है, v cos थीटा वाला जो कंपोनेंट है, क्या इसका angle v cos theta और बी का एंगल क्या जीरो डिग्री नहीं है? जीरो डिग्री है। तो इसका क्या मतलब है, ये जो वी कॉस थीटा वाला कंपोनेंट है ये जब इस डायरेक्शन में घूम रहा है तो इस पर फोर्स क्या लगेगा, जीरो, राइट। तो कहने का क्या मतलब है, ये वी कॉस थीटा से ही आगे बढ़ता चला जाएगा, हाँ या ना? ये वी कॉस थीटा से आगे बढ़ता जाएगा, इस पर इस डायरेक्शन में कोई फोर्स ही नहीं लग रहा, राइट। तो ये क्या हो जाएगा, ये यहां पर ये क्या हो जाएगा, ये पैरेलल वाला केस हो गया, ठीक है, ये पैरेलल वाला केस हो गया। चलिए अब करते हैं वी साइन थीटा वाला case. V sine theta perpendicular वाला केस हो गया, ठीक है। अब वी साइन थीटा और जो बी है ये आपस में परपेंडिकुलर है, राइट। वी साइन थीटा और बी आपस में परपेंडिकुलर है, तो यहां पर तो फोर्स लगेगा, यहां पर तो दोस्त फोर्स लगेगा, ठीक है, यहां पर फोर्स लगेगा, निकाल सकते हो ना, समझ आ रही है बात के नहीं? यहां पर तो फोर्स लगेगा, राइट, आप निकाल लेना वो फोर्स। अब ध्यान दो, ये अल्टीमेटली क्या होगा, ये परपेंडिकुलर है तो ये सर्कुलर में घुमाएगा, ये सीधा घुमाएगा, तो अल्टीमेटली जो ऑब्जेक्ट का, जो, अ, चार्ज पार्टिकल का मोशन होगा, क्या वो ऐसा नहीं हो जाएगा, हेलिकल नहीं हो जाएगा? बताओ, क्या जो चार्ज पार्टिकल का मोशन है वो हेलिकल नहीं हो जाएगा? क्योंकि एफ साइन थीटा वाला कंपोनेंट उसको सर्कुलर में घुमाना चाह रहा है, और, अ, ये और वी साइन थीटा वाला कंपोनेंट सर्कुलर में घुमा रहा है, और वी कॉस थीटा वाला कंपोनेंट उसको आगे लेकर जा रहा है। बताओ, चमका के नहीं? वी कॉस थीटा वाला उसको आगे लेकर जा रहा है, ठीक है, वी कॉस थीटा आगे लेकर जा रहा है, वी साइन थीटा उसको इधर कर रहा है। बताओ, इज दैट क्लियर? यहां पर आगे बी की डायरेक्शन है तो ये वाला जो कंपोनेंट है वी, अ, वी साइन थीटा ये तो इसी डायरेक्शन में है, और वी कॉस थीटा इसको आगे लेकर जा रहा है, तो वी कॉस थीटा की वजह से कोई फोर्स तो नहीं होगा। बी और वी कॉस थीटा आपस में क्या है, पैरेलल है, राइट। तो यहां पर फोर्स नहीं होगा, यहां पर 90 डिग्री होगा, तो ये इसको सर्कल में घुमाएगा। Is that clear? Is that clear? हाँ या ना, राइट। अब कोई आपसे इससे पूछे कि भैया इसका रेडियस क्या होगा, what would be the radius of this circle, R कितना होगा? अभी अभी आपने निकाला आर, अभी अभी आपने निकाला क्या था, व्हाट वाज आर? ध्यान दे, फिर से देखिए, M V by Q B, ठीक है, M V by Q B था, आर आपका M V by Q B था, M V perpendicular by Q B. अब चेंज क्या हो जाएगा यहां पर, अगर मैं ये वाला कर रहा हूं तो मुझे वी परपेंडिकुलर कंपोनेंट लेना है जो कि वी साइन थीटा है, तो क्या हो जाएगा, M V sine theta divided by Q B. बोलो हाँ या ना, ठीक है ना। तो आर आपका क्या हो जाएगा, आर आपका ये हो जाएगा। टाइम पीरियड क्या होगा बताओ, टाइम पीरियड क्या होगा, टाइम पीरियड क्या था, टाइम पीरियड आपका क्या निकला था, two pi M by Q B. Time period आपका two pi M by Q B था। टाइम पीरियड तो भैया वेलोसिटी पर डिपेंड ही नहीं करता, तो, तो सेम रहेगा, राइट। भले ही आप इसको ऐसे फेंको, ऐसे फेंको, ऐसे फेंको, टाइम पीरियड मतलब अगर आपने इसका कंपोनेंट कम भी कर दिया तो टाइम पीरियड से तो कुछ फर्क पड़ेगा नहीं, ठीक है ना। टाइम पीरियड तो क्या था, two pi M by Q B.
ठीक है, ये भी हो गया, राइट। इ-, इतनी बात समझ आ गई? बताओ, इतनी बात समझ आ गई? इसमें और क्या पूछ सकता है? इसमें पूछ सकता है कि भैया इसका ना ये लीनियर डिस्टेंस बताओ, जब ये एक रेवोल्यूशन ऐसे कर रहा है तो ये लीनियरली कितना आगे जा रहा है, उसको बोलते हैं पिच, राइट। पिच क्या है? पिच मतलब एक रेवोल्यूशन में उसने हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कितना चला, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कितना चला। अब एक बात बताओ, हॉरिजॉन्टल में स्पीड कितनी है, वी एक्स कितना है, v cos theta, right. Time period क्या है, time period is T, right. क्या यहां से आप डिस्टेंस नहीं निकाल सकते? डिस्टेंस क्या हो जाएगा दोस्त, स्पीड इंटू टाइम, मतलब v cos theta into T. इसी को हम बोलते हैं पिच, इसी को बोलते हैं पिच। बताओ एनी अदर डाउट्स? बताओ कोई भी डाउट है इसके अलावा किसी को? ठीक है, तो यहां से आपका ये भी निकल जाएगा। Should we start doing questions? Feel आ गई? फील आ गई दोस्तों कॉन्सेप्ट की? बहुत कम फॉर्मुलेज हैं, ज्यादा फॉर्मुलेज नहीं है। F is equal to Q V cross B, vector form में F is equal to Q V B sine theta, उसका मैग्नीट्यूड, राइट। फिर हमने क्या बताया कि भैया अगर थीटा अलग-अलग हो उस हिसाब से हमने पूरा किया, राइट। तो थीटा अगर आपका जीरो या वन एटी था तो, तो उस पर फोर्स क्या लगेगा, जीरो। तो मतलब वो जिस वेलोसिटी पर चल रहा था उसी में चलता रहेगा, राइट। यूनिफॉर्म मोशन में चल रहा था, चलता रहेगा, राइट। ये अगर उस पर थीटा नाइंटी डिग्री हो तो नाइंटी डिग्री में हमने क्या देखा, नाइंटी डिग्री में उसका मोशन क्या हो जाएगा, सर्कुलर मोशन हो जाएगा। सर्कुलर मोशन में मैंने सेंट्रीपीटल जो फोर्स होता है, सेंट्रीपीटल फोर्स, उसको इक्वेट कर दिया मैग्नेटिक फोर्स से, राइट। जैसे इसको इक्वेट किया मेरे पास तीन चार फॉर्मुलेस बन गए। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट तो आर का बन गया जो पूछा जाता है, M V by Q B, तो आर बन गया। अब इस आर को मैंने मोमेंटम के टर्म्स में भी लिख दिया और मैंने काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में भी लिख दिया। यहीं से मैंने टाइम पीरियड निकाल लिया एक रेवोल्यूशन में। टाइम पीरियड क्या है, एक रेवोल्यूशन में कितना टाइम लग रहा है, तो एक रेवोल्यूशन में वो कितना चला, two pi R, two pi R चला, राइट, डिवाइडेड बाय ये, ठीक है, डिवाइडेड बाय वी, राइट। तो टू पाई आर चला डिवाइडेड बाय वी, राइट। अब मैं ये लीनियर वाला ही वी ले रहा हूँ ना, तो लीनियर में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, two pi R by V, तो यहां से कर लिया। तो यहां से आपके पास टाइम पीरियड निकल गया। टाइम पीरियड में कोई भी वी का कंपोनेंट नहीं था, तो इससे हमें ये मालूम पड़ा कि यार ये वी पर तो डिपेंड ही नहीं करता, ठीक है। तो अगर मैंने आपको, आप, अगर आपने ज्यादा वेलोसिटी से फेंका तब भी वो ज-, उतने ही टाइम में करेगा, कम से फेंका उसी में करेगा, बट हाँ रेडियस चेंज हो जाएगा, ठीक है। फिर हमने, अ, काइनेटिक एनर्जी का इसमें देख लिया कि भैया, अ, डेल्टा वी क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, work done by charge, work done ही तो काइनेटिक एनर्जी है यहाँ पर, तो काइनेटिक एनर्जी क्यू वी आ जाएगा, राइट। ये सारी चीजें पता होनी चाहिए, सवाल में जो भी दे रखे आप रीअरेंज कर सकते हो, सबको नहीं रटना, इंडिविजुअली याद कर लो, ठीक है। और क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी अगर पूछ लिया तो one upon time period, that's it, ये पूछ सकता है। कोई बोले कि यार ओमेगा में रिलेट कर दो, तो ओमेगा क्या हो जाता है, omega is two pi into frequency, two pi आपको फ्रीक्वेंसी आपको पता है, आपने डाल दिया, ये निकल जाएगा, राइट।
क्लियर? अदर देन 90 पर क्या होगा, उस वेलोसिटी के दो कंपोनेंट्स बना लो, एक हो जाएगा v sin theta, v cos theta. Sin theta वाले पे सेम वही कहानी लगा देनी है, क्योंकि अब ये परपेंडिकुलर कंपोनेंट हो गया, तो इसका आर क्या हो जाएगा, m v by q b, अब m v sin theta by q b हो जाएगा। टाइम पीरियड तो उस पर डिपेंड ही नहीं करता था, राइट। जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वो क्या करेगा, इसको आगे चलने के लिए मजबूर करेगा, ठीक है, आगे चलने के लिए मजबूर करेगा। फाइनली एक हेलिकल पाथ उठा लेगा, राइट, इस तरह से हेलिकल पाथ उठा लेगा, चलने लगेगा, राइट। और अब ये आगे एक, एक रोटेशन में, एक रेवो-, मतलब एक कंप्लीट राउंड में वो कितना आगे चलता है उसको हम पिच बोलते हैं, राइट। ये पिच आपने, अ, मतलब यूनिट्स एंड डायमेंशन में भी शायद पढ़ी रखा होगा, राइट, अ, स्क्रू गेज अगर आपने पढ़ा है, राइट। तो ये आपने आगे कर लिया, ठीक है। तो ये यहाँ से अब आपको यहाँ का वो पता है वेलोसिटी यूनिफॉर्म कितनी वेलोसिटी है, v cos theta, टाइम कितना है, यही ये वाला टाइम पीरियड, राइट। तो यहाँ से speed is equal to distance by time, distance is equal to speed into time से ये डिस्टेंस आ जाएगा, मतलब पिच आ जाएगी। क्लियर? बताओ, एनी डाउट्स? एनी डाउट्स दोस्तों? ठीक है। So with this we are done with force on moving charge. अब टाइम आ गया है कुछ सवाल बनाने का, ठीक है। अब ये बना लोगे आप, ठीक है। चलिए, तो ये सारा आ जाएगा आपके पास। टी तो आपका two pi M by B Q ही आ जाएगा, राइट। फोर्स आपका जो निकले, आर जो आपका निकले वो M V sine theta by B Q हो जाएगा, ठीक है। और फ्रीक्वेंसी है, सॉरी ये तो फ्रीक्वेंसी है ना, ये वन अपॉन टी। क्लियर? ठीक है। अब आप मोमेंटम के टर्म्स में ऐसे तो आप कितने भी फॉर्मुलेज बना लो, राइट, कोई कमी नहीं है, बट आपको बेसिक्स पता होने चाहिए, ठीक है। चलिए तो अब करें कुछ प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन लगाते हैं, कॉन्फिडेंस तभी आएगा, थ्योरी पढ़ने से खाली कॉन्फिडेंस नहीं आता दोस्त Physics में, राइट। अब क्वेश्चंस लगाते हैं, ठीक है। NEET 2021 का सवाल है, NEET 2021 का सवाल है। In the product F is equal to Q V cross B, Q V B ये आपको दे रखा है, मतलब बी वेक्टर आपको दे रखा है, क्यू तो कांस्टेंट ही होता है, वो बाहर ही है, राइट, और वी वेक्टर आपको ये दे रखा है, और एफ वेक्टर भी आपको दे रखा है। बोला गया है कि क्या निकालो, what will be the complete expression for B, B vector क्या होगा, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा इसका, देखो ध्यान दीजिए, एफ मुझे पता है F is equal to Q V cross B होता है, F is equal to Q V cross B होता है, ठीक है। अब मैं क्या कर लूंगा, F is equal to Q V cross B है, ठीक है। अब इसने बोला क्यू तो 1 ले लो, तो क्यू आपका 1 हो गया, तो कोई टेंशन की बात नहीं है। और एफ आपको क्या दे रखा है, एफ आपको दे रखा है four I cap minus twenty J cap plus twelve K cap is equal to V cross B. V क्या है आपका, two I cap plus four J cap plus six K cap.
cross B vector क्या है आपका? बी वेक्टर आपने इस, इसने आपको बी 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 और दे रखा है, राइट। तो मैं क्या लिख लूंगा, B I cap plus B J cap plus B O K cap. Is that clear और नॉट? ये दे रखा है और बोल रखा है कि भैया बी वेक्टर को सही से बताओ क्या होगा, राइट। बी वेक्टर को सही से बताओ। तो सबसे पहले तो भैया इसका क्रॉस प्रोडक्ट निकाल लिया जाए। क्रॉस प्रोडक्ट कैसे निकालते हैं वेक्टर फॉर्म में? आई माइनस जे के डिटर्मिनेंट मेथड से, ठीक है। आई माइनस जे के, ये क्या है, two four six, V cross B निकालना है, two four six, two four six, two four six, ये क्या है, B B B not, right. ये क्या है दोस्त, B B B not, right. तो यहां से अब आप इसका आई कंपोनेंट निकाल लो। आई कंपोनेंट क्या हो जाएगा दोस्त, आई कंपोनेंट हो जाएगा four B naught minus six B minus J component क्या हो जाएगा दोस्त, जे कंपोनेंट हो जाएगा two B naught, two B naught minus six B, right, plus K component क्या हो जाएगा आपका, के कंपोनेंट हो जाएगा two B minus two B minus four B, minus four B, right. ये आपको पता लग गया। अब आपको इसको किससे इक्वेट करना है, इस वेक्टर से, ये तो आपको दे ही रखा है। तो सबसे पहले के वाला ही उठा लिया जाए, क्योंकि यहां पर तो बी और बी है, ताकि बी निकल जाएगा। तो two B minus four B, two B minus four B कितना हो गया, minus two B, minus two B is equal to twelve. बोलो हाँ या ना। यहां से बी कितना आ गया दोस्त, बी आपके पास आ गया माइनस सिक्स। कितने बच्चों को चमका, बी माइनस सिक्स आ गया, तो माइनस सिक्स माइनस सिक्स होना चाहिए यहां पर। Is that clear? बताओ, बी आपका माइनस सिक्स आ गया, बताओ कितने बच्चों का आ गया, राइट, ठीक है ना। इसी तरह से आपको करना है, राइट, इसी तरह से आपको करना है, आपका फाइनल आंसर आ जाएगा, राइट। बी आपका माइनस सिक्स आ जाएगा। ऑप्शंस देख लो, ऑप्शंस देख लो दोस्त कौन से होंगे, राइट। बी आपका माइनस सिक्स आ गया, बी आपका माइनस सिक्स आ गया, राइट। तो B B minus six minus six, B option would be the right option. Clear है ना? माइनस सिक्स माइनस सिक्स वो तो निकल ही जाएगा। आपके पास बी आ गया ना दोस्त, minus six, B minus six आके सवाल बन गया आपका। कितने बच्चों को चमक गया कैसे करना है ये सवाल? सिंपल सवाल था भैया, क्रॉस प्रोडक्ट का सवाल था ये तो, क्रॉस प्रोडक्ट का सवाल था। बताओ क्लियर, बताओ बताओ जी, ठीक है। तो आपका बी माइनस सिक्स आ गया, ऑप्शन देख लेना, इसी में ये माइनस सिक्स, तो बस एक ही ऑप्शन में माइनस सिक्स है आपका, माइनस सिक्स माइनस सिक्स, मतलब ये क्या है, B B B not, B और बी तो आपने निकाल लिया, बी नॉट की जरूरत ही नहीं है जब ऐसे ही आ गया। क्लियर? चलिए अगले सवाल पर बढ़े।
अगला सवाल क्या है? NEET 2019 का सवाल है, NEET 2019 का। Ionized hydrogen atoms and alpha particles with some momenta enters particular, uh, enters perpendicular to the constant. अब परपेंडिकुलर एंटर कर रहे हैं तो मुझे भैया बस 90 डिग्री वाला दिमाग में रखना है, मतलब सर्कुलर मोशन हो रहा होगा खाली, ठीक है, to the constant magnetic field. The ratio of their radii R H and R alpha, ठीक है। सबसे पहले तो आर का फॉर्मूला क्या है मोमेंटम में, सोचो आर का फॉर्मूला मोमेंटम में मैंने आपको बताया, आर का फॉर्मूला मोमेंटम में क्या है, ये पूरा का पूरा, ये अब ये स्लाइड ना आपको याद करनी पड़ेगी दोस्त। R is equal to P by Q B, बोलो हाँ या ना। R is equal to P by Q B, याद है, R is equal to P by Q B. तो जैसे अब आपने यहां पर लिख लिया R is equal to P by Q B, तो आप यहां पर लिख लीजिए R is equal to P by Q B, ठीक है। अब ये रेशियो पूछ रहे हैं, अब अल्टीमेटली मैं क्या करूंगा, R H, R H is equal to momentum divided by charge कितना होता है, एक उस पर कितना चार्ज होता है, ई, राइट, एक प्रोटॉन होता है ना, तो ई चार्ज हो जाएगा into B divided by R alpha, right. Alpha particle का मोमेंटम अल्टीमेटली क्या दे रखा है, मोमेंटम सेम है, राइट। चार्ज कितना हो जाता है अल्फा पार्टिकल पे, टू ई इंटू बी, बोलो हाँ या ना, राइट। तो अल्टीमेटली आपके पास, अल्टीमेटली आपके पास यही बनेगा कुछ, कितने बच्चों का ये आ रहा है, ठीक है, R H by R alpha यही बनेगा, right. Constant magnetic field, B और बी कैंसिल हो जाएगा, सेम मोमेंटा, पी और पी कैंसिल हो जाएगा, राइट। अल्टीमेटली ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा E divided by, right, ultimately ये क्या हो जाएगा दोस्त, ये हो जाएगा two E divided by E, two is to one, two is to one would be the right answer, ठीक है। R is equal to P by Q B formula लगा। तो जो मैंने आपको फॉर्मुलेज लिखे थे दोस्तों, वो सारे फॉर्मुलेज आपको याद करने जरूरी हैं, ठीक है, वो सारे के सारे फॉर्मुलेज दोस्त याद करने जरूरी हैं, समझ आ गया, ठीक है। टू इज टू वन इसका आंसर आ जाना चाहिए, टू इज टू वन। NEET 2016 का सवाल, NEET 2016 का सवाल, An electron is moving in a circular path under the influence of transverse magnetic field of this, ठीक है। If the value of E by M is this, the frequency of revolution of electron is. Frequency पूछा है, फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला दोस्त आपको पता है कि नहीं? फ्रीक्वेंसी क्या था? फ्रीक्वेंसी था Q B divided by two pi M, right. मैं आपको सब बताता चल रहा हूं क्योंकि ये आपको याद करने बहुत जरूरी है दोस्तों, राइट। जिन जिन को याद नहीं आ रहा वापस से एक बार बता देता हूँ, यही निकला था फ्रीक्वेंसी आपका क्या निकला था, Q B by two pi M, right. Time period का इन्वर्स था Q B by two pi M, ठीक है। तो अब ये फ्रीक्वेंसी पर लगाना है तो frequency Q B by two pi M. And electron is moving, अब इलेक्ट्रॉन की बात की जा रही है, is moving on a circular path under the influence of transverse magnetic field. Magnetic field, अब इलेक्ट्रॉन है तो क्यू की जगह मैं ई लिख दूंगा, ठीक है। Magnetic Field कितना है, 3.57 into ten raise to the power minus two divided by two pi into M. अब इसने आपको ई बाई एम की वैल्यू दे दी है दोस्त, ई बाई एम की वैल्यू उसने दे दी है। ई बाई एम की वैल्यू क्या है, one point seven six into ten raise to the power eleven. तो क्या हो जाएगा, one point seven six into ten raise to the power eleven, correct, into three point five seven into ten raise to the power minus two divided by two pi. बताओ चमका के नहीं कैसे करना है ये सवाल, बताओ, इज इट क्लियर? बताओ, इसको सॉल्व कर लेना, आंसर आपका वन गीगा हर्ट्स आ जाएगा, राइट। इसको पूरे को सॉल्व कर लेना, आंसर आपका वन गीगा हर्ट्स आ जाएगा, राइट। ये यही किया ना इन्होंने भी, राइट। तो आपके पास वन इंटू टेन पर नाइन हर्ट्स आ जाएगा, मतलब वन गीगा हर्ट्स, राइट। बताओ एनी डाउट्स? ठीक है, सिंपल ही था, मोस्टली आपको बस ये फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला पता होना चाहिए था, राइट, दैट्स इट, राइट। बड़े आगे, एनी अदर डाउट्स? ठीक है, चलिए अगले सवाल पर बढ़ते हैं। ए आई पी एम टी 2011 का सवाल है, ए आई पी एम टी 2011 का सवाल है। क्या पूछ रहे हैं सवाल में, क्या पूछ रहे हैं सवाल में? देखो, a uniform electrical field and a uniform magnetic field are acting along the same direction. देखो अभी ना अगली क्लास में हम लॉरेंस फोर्स के बारे में थोड़ा ज्यादा पढ़ेंगे, इतना एक बार आइडिया ले लीजिए कि अभी मैंने क्या पढ़ा कि एक चार्ज पार्टिकल एक Magnetic Field में जा रहा है, ठीक है, एक चार्ज पार्टिकल Magnetic Field में जा रहा है तो उस पर फोर्स क्या लगता है, F M is equal to Q V B sine theta. बोलो हाँ या ना, राइट। अगर एक चार्ज पार्टिकल यहां पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड भी होती तो इस पर force due to electric, uh, electromagnetic force क्या लगता, ई इंटू ई, बोलो हाँ या ना, मतलब या फिर क्यू इंटू ई बोल दो ना, Q into E, right. Lorentz force क्या होता है, दोनों का एडिशन, राइट। तो F E plus F M, इसी को लॉरेंस फोर्स बोलते हैं, जो अभी आगे चलकर हम पढ़ेंगे अगली क्लास में, कि मतलब अगर ये चार्ज पार्टिकल Magnetic Field में भी है और इलेक्ट्रिक फील्ड में भी है, राइट। अब मैग्नेटिक और इलेक्ट्रिकल दोनों फील्ड हैं तो उसका मोशन कैसे होगा, राइट। तो अभी फिलहाल इस सवाल में क्या पूछा गया है, if an electron is projected in a region such that velocity is pointed along the direction of the fields, right. अब इलेक्ट्रॉन, ध्यान देना इस बात को, अब एक इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में चल रहा है, राइट, बी का ये डायरेक्शन है, राइट, और ई का भी यही डायरेक्शन है, ये सवाल है, बी का भी यही डायरेक्शन है और ई का भी यही डायरेक्शन है। तो अब इसने क्या बोला है कि क्या होगा, उसकी स्पीड बढ़ेगी घटेगी। ये सबसे पहले तो फोर्स देख लेते हैं कि भैया इस पर फोर्स लग भी रहा है कि नहीं। फोर्स ड्यू टू मैग्नेटिक तो जीरो हो जाएगा, क्यों? क्योंकि एंगल बिटवीन देम क्या हो जाएगा, जीरो, राइट। तो Q V B sine theta zero हो जाएगा।
अगर मैं बात करूं फोर्स ड्यू टू इलेक्ट्रिकल, तो उसमें तो साइन थीटा वाला कुछ नहीं था, उसमें तो क्या था, Q into E, right, Q into E, तो क्या हो जाएगा, E into E, right, E into E, बोलो हाँ या ना, E into E। अब आपको पता है कि जो इलेक्ट्रॉन होता है वो इलेक्ट्रॉन कैसे जाएगा, ध्यान दीजिए इलेक्ट्रॉन कैसे जाता है। इलेक्ट्रिक फील्ड अगर ऐसे जा रही है तो मतलब यहां पर कहीं कोई पॉजिटिव एज्यूम कर सकते हैं, पॉजिटिव से बाहर जाती है, तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिक फील्ड के, अ, की डायरेक्शन में तो नहीं जाता, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में पॉजिटिव, अ, टेस्ट चार्ज जाता है, पॉजिटिव चार्ज। तो यहां पर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड है तो इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में जा रहा है, इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में जा रहा है, और जो फोर्स लग रहा है वो उधर लग रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड ये, तो अल्टीमेटली उसकी स्पीड को क्या करेगा, कम करेगा, बढ़ाएगा, कम करेगा। बताओ इतनी बात चमक रही है कि नहीं, राइट। ये देखो, ये जो F is equal to Q into E लगा, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में है, राइट, तो ये फोर्स इधर लग रहा है, right, but electron electric field के ऑपोजिट जाता है, राइट, तो अल्टीमेटली उसकी स्पीड टाइम के साथ साथ कम हो जाएगी, द स्पीड विल डिक्रीज। बताओ आई बात के नहीं समझ, आई बात के नहीं समझ, ठीक है। या फिर अगर आप मैग्नेट उसकी बात करो तो माइनस ई इंटू ई हो जाएगा, तो उस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, राइट, फोर्स उस डायरेक्शन में हो जाएगा, मतलब ये रिड्यूस हो जाएगा। Clear? The magnetic field will not apply any force, only the electric field will apply the force opposite to the velocity of electron, hence the right the speed will decrease. Velocity इधर है, फोर्स उधर लग रहा है, तो स्पीड घटेगी, ठीक है ना। Is that clear? चलिए अगला सवाल, अगला सवाल है AIPMT 2009 का। AIPMT 2009, the magnetic force acting on a charge particle of, uh, on a charge particle of charge minus 2 microcoulomb in a magnetic field of 2 tesla acting in the y direction when the particle is this. मुझसे फोर्स पूछ रखा है, फोर्स, मैग्नेटिक फोर्स का सिंपल फॉर्मूला क्या होता है, Q V cross B, ठीक है ना, two, uh, Q V cross B। तो क्या हो जाएगा फोर्स, फोर्स अल्टीमेटली क्या हो जाएगा, force is equal to Q कितना दे रखा है, minus two microcoulomb, minus two into ten raise to the power minus six, ठीक है ना, ten raise to power minus six minus two microcoulomb, ठीक है, in the magnetic field of 2 tesla, right. अब मैग्नेटिक फील्ड क्या है, 2 tesla acting in Y direction, तो ये 2 टेस्ला है, right, 2 tesla, right, acting in Y direction. तो क्या मैं इसको लिख सकता हूं, अच्छा ये तो मैग्नेटिक फील्ड है ना, वी क्या दे रखा है, the velocity of particle is 2 I cap plus 2 I cap plus 3 J cap, ठीक है, इंटू टेन रेस पर सिक्स। तो टेन रेस पर सिक्स को कांस्टेंट है बाहर ही ले देते हैं, कांस्टेंट तो बाहर ले सकते हैं ना, इंटू टेन रेस पर सिक्स, राइट। ये क्रॉस ये अब ये कितना है, 2 tesla acting in Y direction, मतलब ये हो गया टू जे कैप, बोलो हाँ या ना, टू जे कैप। अब यहां से एक चीज आपको समझ आ गई भैया कि ये तो ये आप कैंसिल कर दो, चलिए तो क्या हो जाएगा, F is equal to minus two into this. अब ये निकाल लेते हैं, ये कितना होगा, राइट। अब इसका एक बार डॉट प्रोडक्ट, क्रॉस प्रोडक्ट निकाल लो, आई जे के, आई जे के, तो यहां पर क्या हो जाएगा, आई जे के अगर आपने लिख लिया, यहां पर क्या हो जाएगा 2 3 0, यहां पर क्या हो जाएगा 0 2 0। तो आई का तो कोई कंपोनेंट आएगा नहीं, जे का भी कोई कंपोनेंट नहीं आएगा, सोच के देखो जे का भी नहीं आएगा, के का ही आएगा। तो फाइनल आंसर क्या हो जाएगा आपका, के कैप, के कैप ये और ये, तो कितना हो जाएगा, टू टू जा फोर, ठीक है, तो फोर के कैप, बट बाहर एक नेगेटिव लगा हुआ है, तो आपका फोर्स क्या आ जाएगा दोस्त, फोर्स आ जाएगा माइनस फोर के कैप, राइट। मतलब क्या हो जाएगा, 4 इन नेगेटिव जेड डायरेक्शन, बोलो हाँ या ना, क्या हो जाएगा, 4 इन नेगेटिव, 4 इन नेगेटिव, ये नेगेटिव जेड है, ये थोड़ा टाइपो है इस सवाल में, वरना ये कॉमन हो गया ना ऑप्शंस, 8 इन ये, ये नेगेटिव जेड वाला डायरेक्शन है, ठीक है, थोड़ा सा टाइपो था इसमें, 4 in negative Z direction is the answer. Clear? Normal cross product निकालना था, F is equal to Q V cross B आपको पता होना चाहिए, ठीक है। बढ़े आगे, बताओ दोस्तों कितने बच्चों को ये सवाल समझ आया, ठीक है ना। अरे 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 थोड़ा सा, थोड़ा सा एक, एक चीज, एक चीज गलत हो गई, वो मैं दिमाग में वो चल रहा था, ये 4 है ना, ये 4 है, 4 इंटू यहाँ पर माइनस टू है ना, माइनस टू, तो मतलब माइनस एट के कैप हो जाएगा, माइनस एट के कैप हो जाएगा ना, ये 2 से मल्टीप्लाई भी मैं दिमाग में कर रहा हूँ, यहाँ पर नहीं लिखा, ठीक है ना, तो आपका फोर्स माइनस हो जाएगा 8 newton in this one. Clear है? बताओ चमक गया? बताइए दोस्तों, सिंपल, आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना, along the negative Z axis. अगला सवाल आया है AIPMT 2008 में, क्या पूछा है सवाल में, a particle of mass m, charge q and the kinetic energy T enters a transverse uniform magnetic, uh, field of, uh, of induction B, ठीक है, Magnetic Field दे रखी है B. After 3 second the kinetic energy of the particle will, right. अब ध्यान देना, the particle of mass m, charge q and kinetic energy T enters transverse uniform magnetic field, मतलब उसी तरह से लग रहा है Magnetic Field, परपेंडिकुलरली लग रहा है, तो आपको पता है उस केस में काइनेटिक एनर्जी क्या रहती थी, काइनेटिक एनर्जी, अ, मतलब मैंने आपको क्या बताया था, change in kinetic energy is equal to 0, ये हमेशा याद रखिए, राइट। सर्कुलर मोशन हो रहा है, राइट, मैग्नीट्यूड तो चेंज नहीं हो रहा, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन हो रहा है। जब मैग्नीट्यूड चेंज नहीं हो रहा, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन हो रहा है, तो मतलब वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही, काइनेटिक एनर्जी चेंज नहीं हो रही, तो मतलब काइनेटिक एनर्जी सेम रहेगी। तो अगर टी थी तो बाद में भी टी ही रहेगी, बोलो हाँ या ना, ठीक है। और इसका पूरा थ्योरी मैंने यहाँ पर आपको समझा रखा है, जो जो बच्चे थोड़ा बाद में आए हैं प्लीज इस स्लाइड को ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर कहाँ गया, आ, ये वाली कहाँ गई वो वाली स्लाइड, ये देखो ये, ठीक है ना, वर्क डन जीरो, ये वर्क डन वाला, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी का बताया ना, change in kinetic energy zero, तो मतलब इनिशियल और फाइनल वेलोसिटी सेम है, काइनेटिक एनर्जी सेम है, काइनेटिक एनर्जी इनिशियल और फाइनल सेम है। जब काइनेटिक एनर्जी सेम है तो कोई चेंज तो हुआ ही नहीं, जब चेंज ही नहीं हुआ तो फिर क्या करेंगे, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। तो T would be the right answer. एक सेकेंड वाला सवाल था, ठीक है, एक सेकेंड वाला ही सवाल था, कितना ही टाइम लगा इसमें। अगला सवाल AIPMT 2007 का सवाल है, क्या है? Under the influence of a uniform magnetic field a charged particle is moving in a circle of radius r with a constant speed, right? तो ये कौन से वाला केस है, 90 डिग्री वाला, राइट, कांस्टेंट स्पीड के साथ रेडियस r में। The time period of the motion is, अब time period of the motion क्या होता है बताओ जी, what is the time period? 2 pi m by q b, याद है कि नहीं? टाइम पीरियड क्या है? 2 pi m by q b, right. जब भी ऐसे कुछ सवाल आए ना दोस्तों, हमेशा ना देखा करो कि भैया आप डायरेक्टली या इन्वर्सली जो भी लगा रहे हो, कॉन्स्टेंट्स वगैरह हैं कि नहीं। ये कांस्टेंट, ये constant, mass constant, Q constant, B भी कांस्टेंट, यूनिफॉर्म Magnetic Field में, राइट, यूनिफॉर्म Magnetic Field. तो जो टाइम पीरियड है वो वी और आर पर तो डिपेंड ही नहीं कर रहा, is independent of both R and V. C option will be the right answer. Clear? ठीक है ना, टाइम पीरियड तो ना वी पर डिपेंड कर रहा है ना आर पर डिपेंड कर रहा है। डायरेक्टली फॉर्मूला बेस्ड सवाल आ रहे हैं दोस्त इस पर, directly formula based. Time period is 2 pi m Q by, uh, Q into B, right. वो कहीं पर ऐसा कोई भी सवाल आए दोस्त, आपको ना बस फॉर्मूले से नहीं देखना, आपको ये देखना है क्या ये सारी चीजें कॉन्स्टेंट्स भी हैं कि नहीं। कहीं पता लगे बी एक वेरिएबल है तो वो अल्टीमेटली डिपेंड कर रहा है। अभी ऐसा एक सवाल मैंने दूसरा भी लगाया है आपके लिए, ठीक है। तो यहां से तो आपके पास आ जाएगा option number C is the right answer. अगला, when a charged particle moving with a velocity v is subjected to a magnetic field of induction B, the force on it is non-zero. अब ये क्या बोल रहा है कि इस पर जो फोर्स लग रहा है ना, फोर्स लग रहा है वो जीरो नहीं है, राइट। अब आपको पता है फोर्स जीरो कब होता है, फोर्स जीरो कब होता है, या तो जीरो डिग्री पर या 180 डिग्री पर। इसके अलावा फोर्स तो जीरो नहीं होता, ठीक है, फोर्स तो होगा ही होगा। तो बस ऑप्शन देख लीजिए, the angle between V and B is necessarily 90 degree, जरूरी थोड़े ना 90 पर ही फोर्स जीरो होगा, राइट, 90 पर मैक्सिमम होगा, ये पता है मुझे। Any angle between V and B can have any other value than 90. Angle between V and B can have any value other than 0 and 180. Absolutely right. 0 और 180 के अलावा कोई भी वैल्यू हो सकती है, 90 पर मैक्सिमम होगा। बताओ क्लियर है कि नहीं, राइट। 0 और 180 पर ही आपका फोर्स जीरो हो रहा है, right. F is equal to Q V B sine theta. Sine theta zero कब हो रहा है, 0 और 180 पर। 0 और 180 के अलावा कोई सी भी वैल्यू हो ले लो, क्या दिक्कत है, क्लियर, राइट। इसके अलावा कोई सी भी वैल्यू हो वहां पर तो आपका वही होगा।
फोर्स नॉन जीरो आएगा, ठीक है। तो C would be the right answer. अगला सवाल, अगला सवाल क्या है, अगला सवाल क्या बोल रहा है, सीबीएसई एआईपीएमटी 2003 का सवाल। A charge particle moves through a magnetic field in a direction perpendicular to it, right? एक चार्ज पार्टिकल Magnetic Field में ऐसे जा रहा है, बी Magnetic Field है और in a direction perpendicular to it. आपको पता है इस केस में ये सर्कुलर घूमने लग जाएगा, सर्कुलर घूमने लग जाएगा। और मैंने आपको बताया ये कैसा एग्जाम्पल हो जाता है, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन जैसा। तो मतलब v का मैग्नीट्यूड तो चेंज नहीं हो रहा, मैग्नीट्यूड सेम है बट डायरेक्शन चेंज हो रही है, डायरेक्शन चेंज हो रहा है, राइट। तो अगर v का डायरेक्शन भी चेंज हो रहा है तो एसेलरेशन तो दोस्त है ही ना, राइट। सेंट्रीपिटल एसेलरेशन mv, मतलब एसेलरेशन तो आ ही रही है आपकी, ठीक है। फोर्स क्या है, mv स्क्वायर बाय आर। चलिए अब इसमें क्या हो गया, द एसेलरेशन रिमेन्स अनचेंज्ड, नहीं एसेलरेशन तो चेंज होगी, वेलोसिटी रिमेन्स अनचेंज्ड, बिल्कुल सही बात है। Speed of the particle, uh, remains unchanged, the direction of particle remains, direction change होगी आपकी, राइट। वेलोसिटी, uh, रिमेन्स, uh, या फिर इसको ये बोलना चाहिए स्पीड रिमेन्स अनचेंज, स्पीड आपकी कांस्टेंट होगी। बोलो हाँ या ना, बताओ, चमका के नहीं, ठीक है। स्पीड आपका क्या हो जाएगा, स्पीड आपका कांस्टेंट हो जाएगा ना, स्पीड आपका कांस्टेंट हो जाएगा, क्लियर, ठीक है। तो आपका वहां पर क्या हो जाएगा, स्पीड मतलब वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड अनचेंज रहेगा, डायरेक्शन तो चेंज हो ही रही है, क्लियर। चलिए अगला सवाल, A charge Q moves in a region where electrical field E and magnetic field both exist, right? अब वही मैंने आपको बताया था ना कि, अ, एक लॉरेंस फोर्स होता है जो हम आगे जाकर पढ़ेंगे, राइट। तो उसमें क्या है, चार्ज पार्टिकल Q, यहाँ पर E और B दोनों हैं, तो उस पर जो नेट फोर्स लगेगा, जो फोर्स लगेगा वो क्या लगेगा, एक तो लगेगा ड्यू टू Magnetic Field, एक लगेगा due to electric field, right. तो एफ एम क्या होता है, एफ एम तो आपको पता है कितना होता है, Q V cross B, V cross B। और एफ इलेक्ट्रिक क्या होता है, F due to, uh, this one क्या होता है, ये हो जाता है Q इंटू E। तो देख लो भैया कौन सा आंसर है, ठीक है, Q E plus Q V cross B, B would be the right answer. Clear है, B would be the right answer. कहाँ चला गया, ठीक है, इसी को लॉरेंस फोर्स बोलते हैं, ये अगली क्लास में हम पढ़ने वाले हैं। बताओ क्लियर, ठीक है। एक सवाल, हेलो जी हेलो, एक सवाल यहां पर कहीं रह गया, मैंने डाला तो था ये आर, ये इसका क्वेश्चन, अ, यहां पर नहीं आया, मैं आपको बता देता हूं सवाल क्या था। सवाल ये था, आर का रिलेशनशिप पूछ रखा था, आर का रिलेशनशिप पूछ रखा था विद वी एंड बी।
आर का रिलेशनशिप पूछ रखा था विद, जो आर होता है ना रेडियस का रिलेशनशिप पूछ रखा था विद वी एंड बी, और बता क्या रखा था कि एक पार्टिकल है, एक इलेक्ट्रॉन है, वो सर्कुलर मोशन में चल रहा है, इलेक्ट्रॉन सर्कुलर मोशन में चल रहा है, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे इसमें ये गलती कर सकते हैं, मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। वो क्वेश्चन, अ, प्रिंट होना यहाँ पर रह गया, बट यही सवाल था, राइट। ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ये है कि आर का relation with V and B, ठीक है। ध्यान दीजिए, बहुत सारे बच्चे जब फॉर्मूला लिखते हैं आर इज इक्वल टू, तो आर का फॉर्मूला क्या होता है, आर का फॉर्मूला क्या होता है, M V by Q B, बोलो हाँ या ना। आर का फॉर्मूला क्या होता है, M V by Q B, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे इसमें खाली ये फॉर्मूला लगा के लिख देंगे R is directly proportional to V by B और गलत हो जाएगा, ये भी आपका ऑप्शन है, राइट। तो करना क्या है इसमें, इसमें ना आपको बी की वैल्यू निकालनी है, क्योंकि उसने सिचुएशन दे दिया ना सर्कुलर मोशन में एक पार्टिकल चल रहा, एक इलेक्ट्रॉन चल रहा है, तो बी क्या होता है सर्कुलर मोशन के लिए, सॉरी एक सर्कुलर पाथ के लिए बी क्या होता है एट द सेंटर, बी होता है mu naught by two I by A, मतलब आई बाई आर, अगर आर उसका वो है, ठीक है, आई बाई आर, ठीक है जी। अब आई क्या होता है दोस्त, आई क्या होता है, I, I is equal to charge, charge अगर इलेक्ट्रॉन पर ई है, divided by charge divided by time, right, time. अब टाइम उसको कितना लगेगा, टाइम उसको कितना लगेगा, speed is equal to distance by time, time is equal to distance by speed, मतलब two pi R divided by V, बोलो हाँ या ना। तो ये क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा, राइट। अब यहाँ से, यहाँ से अब आपके पास आई भी आ गया, राइट, और बी भी आ गया, तो यहाँ से सबसे पहले तो आप इसमें, अ, ये डाल दो, बी में ये डाल दो, तो बी आपका कितना आ जाएगा दोस्त, बी आ जाएगा आपके पास म्यू नॉट बाई टू, ठीक है, आई, आई की जगह आप क्या लिख दो, E V by two pi R square. बताओ mu naught by two E V मतलब, अ, बाय, समझ आ रहा है ना, mu naught by two I की जगह मैंने लिख दिया E V by two pi R, E V by two pi R, और नीचे एक आर ऑलरेडी था तो ये हो जाएगा, राइट। अब यही बी आप यहां पर डाल दो तो आर आपके पास क्या हो जाएगा, आर आ जाएगा आपके पास M V divided by Q, B की जगह आप क्या लिख दो, mu naught E V, right, समझ आ रही है, डिवाइडेड बाई बी है ना। देखो कितने बच्चों के समझ आ रहा है, देखो थोड़ा आराम से करते हैं ये वाला। देखो यहां से आपने कर लिया, देखो यहां से आपके पास क्या निकल गया, यहां से आपके पास सबसे पहले R is equal to M V by Q B हो गया, राइट। बी आपने निकाल लिया, बी का फॉर्मूला क्या होता है, mu naught by two I by R, right, एक सर्कल के केस में mu naught by two I by R, ठीक है। तो म्यू नॉट बाई टू आप लिख लीजिए, मतलब इसको ना आप ऐसे करके लिख लीजिए, बी क्या हो जाएगा आपका, बी आपका हो जाएगा B is equal to mu naught by two, ठीक है, आई की जगह क्या लिख दो, E V by two pi R, ठीक है, बाय आर, राइट। तो मैं बी को क्या लिख दूंगा दोस्त, मैं बी को क्या लिख सकता हूं, बी को मैं लिख सकता हूं mu naught E V by four pi R square, mu naught E V by four pi R square, right. अब यहां से आर क्या होता है, M V by Q B, तो आर क्या हो जाएगा, M V divided by Q into B क्या हो जाएगा, mu naught E V, mu naught E V by four pi R square. बोलो हाँ या ना, बताओ समझ आ रही है कि नहीं आ रही है? देखो mu naught by two I by R है, ठीक है, तो mu naught by two, right, I, I आपका क्या हो जाएगा, आई आपका हो जाएगा ईवी, राइट, आई हो जाएगा EV by this one, right, EV by two pi R square, ठीक है, R M V by Q B है, राइट, तो M V by Q B, right. अब ये बी का हो जाएगा, बाय है ना बी, बताओ समझ आ रहा है कि नहीं? आर आपका अल्टीमेटली क्या निकल जाएगा, M V by Q B है। बताओ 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 बताओ। देखो ये वाला ना, ये क्वेश्चन या तो मैं अगली क्लास में करा दूंगा आपको, ध्यान से समझिए, ध्यान से समझिए, है क्या सर्कमफ्रेंस क्या है, two pi R by V, two pi R by V, right, two pi R divided by V. देखो पूरा फिर से करते हैं एक एक करके, क्योंकि ये वाला ना थोड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसका सवाल यहाँ पर गायब हो गया तो इसलिए फिर समझ नहीं आएगा, ठीक है। देखो इसको ऐसे समझिए कि अब आपके पास टाइम पीरियड, आपको पता है टाइम पीरियड का फॉर्मूला, मतलब टी का फॉर्मूला क्या होता है, two pi R divided by V. इसको अभी ऐसे रहने दीजिए, राइट। बी क्या है, जो मैं बी निकाल रहा हूं, B is equal to mu naught by two I by A, I by A, right, मतलब आई बाई आर लिख दो यहां पर, I by R, right, radius, क्योंकि यहां पर भी हम आर से ही करते हैं। तो ये क्या हो जाएगा दोस्त, mu naught by two, right. I क्या है आपका, आई क्या है, Q by T, right, Q क्या है, E divided by two pi R by V. बोलो हाँ या ना। तो यहां से मैं आई को क्या लिख सकता हूं, आई को मैं यहां पर लिख सकता हूं, यहां से आई मेरे पास क्या आ जाएगा, क्यू बाई टी, मतलब क्यू मेरे पास क्या है, ई, राइट, क्यू ई है divided by two pi R into V, V ऊपर चला जाएगा तो E V by two pi R मेरे पास क्या आ जाएगा, I, right, E V by two pi R I आ जाएगा। तो बी मेरे पास क्या आ जाएगा, mu naught I by two R, mu naught I by two R. बोलो हाँ या ना, mu naught I by two R. तो अल्टीमेटली क्या आ जाएगा, mu naught E V by four pi R square, यही आ रहा है ना, mu naught E V by four pi R square.
ठीक है, अब यहाँ तक आ गया, राइट। अब यहाँ तक अगर मेरे पास आ गया, राइट, तो अल्टीमेटली ये मुझसे क्या पूछा कि आर बताओ, right, R, right, ultimately R बताओ, आर आपका कैसे वेरी कर रहा है, राइट। तो अच्छा हाँ वही था, वही था, तो अल्टीमेटली फिर आर था, तो आर की जगह आप यही लगा दो M V by Q B, यहाँ तक आपके पास आ गया, right, M into V divided by Q B, right. आपके पास बी की वैल्यू ये आ गई है, बी को यहाँ पर डाल दो, तो अल्टीमेटली आपके पास क्या आ जाएगा, V by B. R is inversely proportional to V by B. बताओ एनी प्रॉब्लम आ गया? या अल-, अगली क्लास में मैं फिर से करा दूंगा क्योंकि क्वेश्चन यहाँ पर क्लियर नहीं है, कुछ बच्चों को ये कंफ्यूजन होगा कि सर ये क्वेश्चन क्लियर नहीं है, ठीक है, तो अगली क्लास में एक बार फिर से करा देंगे। बताओ इज दैट क्लियर? ठीक है, शायद आर और इसी का ही रिलेशन पूछा गया था, आर वी और बी का ही रिलेशन पूछा गया था, तो आर राइट वी और बी का रिलेशनशिप पूछा गया था, राइट, और बी यहां से आपका आ गया mu naught E V by this one. Clear है? चलिए राइट, सो गाइस यही था आज की क्लास। आई होप कि आपको मजा आया, समझ आया, राइट। और जिन जिन बच्चों ने ऑलरेडी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्त, तो प्लीज कर लीजिए, राइट। और आज हमारा force on a moving charge in the magnetic field भी खत्म हो चुका है, राइट। अगली क्लास में हम लॉरेंस फोर्स के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे, राइट, और दो क्लासेस और लगेंगी, चैप्टर हो जाएगा, ज्यादा डिफिकल्ट चैप्टर बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। चलिए, okay guys, stay safe, stay healthy, see you in the next class, bye bye.